Hello everyone, welcome to this YouTube channel. और आज की इस वीडियो से हम शुरू करेंगे कार्डियक फिजियोलॉजी। जो हमारी प्रीवियस वीडियो थी उसमें हमने नर्वस सिस्टम के बारे में बात कर ली थी, जिसमें टोटल थ्री वीडियोस हैं। फर्स्ट वीडियो में हमने सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बारे में बात करी थी, सेकंड पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, और जो थर्ड वीडियो थी उसमें एक्शन पोटेंशियल के बारे में बात कर ली थी। ऑल्दो उसमें अभी दो और वीडियोस होंगी, पहला जो होगा वो ear physiology and second eye physiology, जो सेंसरी biology के पार्ट है, लेकिन उसको हम कवर करेंगे एंडोक्राइनोलॉजी के बाद, जिससे आप उससे बेटर कनेक्ट कर पाएँ। तो आज से हम शुरू करेंगे कार्डियक कार्डियक फिजियोलॉजी के बारे में। तो जो कार्डियक फिजियोलॉजी है उसमें टोटल फोर लेक्चर होंगे। जो पहला लेक्चर है वो है कार्डियक Cardiac Action Potential का, जिसमें हम आज कवर करेंगे। सेकंड लेक्चर जो होगा वो होगा आपका प्रिंसिपल ऑफ ईसीजी मशीन। जो थर्ड लेक्चर होगा वो ईसीजी इंटरप्रिटेशन का होगा, और फोर्थ लेक्चर में हम कार्डियक साइकिल के बारे में पढ़ेंगे। तो होता क्या है, जब भी हम कार्डियक फिजियोलॉजी की बात करते हैं तो यहाँ पे टू टाइप्स के इवेंट होते हैं। जो आपका फर्स्ट इवेंट होता है वो होते हैं आपके इलेक्ट्रिकल इवेंट एंड सेकंड होता है आपका मैकेनिकल इवेंट। तो जब इलेक्ट्रिकल इवेंट होता है उसके परिणाम स्वरूप ही आपका जो मैकेनिकल इवेंट होता है, जैसे हार्ट का कॉन्ट्रैक्ट होना, रिलैक्स होना, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इसीलिए हम पढ़ेंगे पहले इलेक्ट्रिकल इवेंट्स के बारे में, जिसमें हमारा आता है cardiac action potential and ECG, और जो आपकी कार्डियक साइकिल है वो मैकेनिकल इवेंट्स का पार्ट है। अगर आप कभी सेल्फ स्टडी भी कर रहे हैं और आपको नहीं समझ में आ रहा है कि आपको कैसे पढ़ना है, तो जब भी आप कार्डियक फिजियोलॉजी की बात करते हैं तो पहले आप कार्डियक एनाटॉमी पढ़िए, फिर उसके बाद कार्डियक फिजियोलॉजी पे स्विच करिए। तो सबसे पहले आप Cardiac Action Potential पढ़िए, फिर उसके बाद ईसीजी मशीन का प्रिंसिपल ज़रूर से ज़रूर ही पढ़ना रहता है, फिर थर्ड में आपका ECG interpretation and cardiac cycle, और यही फोर टॉपिक जो है वो CSIR पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो आज की इस वीडियो में हमें पढ़ना है Cardiac Action Potential के बारे में, तो फटाफट शुरू कर लेते हैं। अब सबसे पहले मैं यहाँ पे एक स्ट्रक्चर लेके आई हूँ, ये एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट है। ऑल्दो मैं यहाँ एनाटॉमी नहीं बता रही हूँ हार्ट की, क्योंकि उसके लिए अलग से टू आवर्स का एक लेक्चर लगता है, क्योंकि जो एनाटॉमी है उसमें हम प्रॉपर जो डिफरेंट पार्ट्स होते हैं हार्ट के उनकी स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बेसिक स्ट्रक्चर बता दे रही हूँ और जो जो पार्ट इंपॉर्टेंट है वो सारे हमें याद रखने हैं। तो सबसे पहले यदि आप हार्ट के स्ट्रक्चर में देखेंगे तो हार्ट में फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। तो फोर चैम्बर्ड में ऊपर का जो आपके हिस्से होते हैं, एक आपका ये वाला एंड सेकंड ये, तो ये जो हमारे चैम्बर्स होते हैं ये होते हैं ऑरिकल, जिन्हें एट्रियम भी कहते हैं, एंड जो नीचे के चैम्बर्स होते हैं दैट इज वेंट्रिकल, ठीक। और अगर आपके राइट हैंड साइड पे है तो ये होगा आपका राइट एट्रियम फिर ये वाला जो है ये होगा आपका right ventricle, then left atrium and left ventricle. तो एक ये चीज याद रखनी है कि इनकी पोजीशंस। एंड सेकंड जो है कि जो आपकी जो सुपीरियर वेना कैवा है एंड इंफीरियर वेना कैवा है, तो जो superior vena cava and inferior vena cava है उनकी जो ओपनिंग होती है वो होती है आपकी फर्स्ट चैम्बर में, राइट एट्रियम में उसकी ओपनिंग होती है। फिर उसके बाद आपको क्या याद रखना है, इनके बीच के कनेक्शंस, मतलब जो वेल्व होते हैं उनके बारे में याद रखना है। तो वेल्व कौन कौन से हैं, यदि आप राइट एट्रियम की बात करें एंड राइट वेंट्रिकल की बात करें तो इन दोनों के बीच में ये ट्राइकस्पिड वेल्व होते हैं, जो बेसिकली कनेक्शन होता है between right atrium and right ventricle का। सेकंड जो वेल्व होते हैं वो होते हैं आपके ये पल्मोनरी, पल्मोनरी वेल्व जो रहते हैं बेसिकली वो पल्मोनरी आर्टरीज, ये जो आपकी यहाँ से निकली हुई है जो आपके डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स तक लेके जाती है, वो जाल वो वेल्व उनको कहा जाता है पल्मोनरी वेल्व। फिर उसके बाद आपका जो ये लेफ्ट एट्रियम है और लेफ्ट वेंट्रिकल, इनको कनेक्ट करने वाले जो वेल्व होते हैं वो होते हैं आपके बाइकस्पिड वाल्व, जिसे मिट्रल वाल्व भी कहा जाता है। तो आपको एक तो ये तीन वेल्व, और फोर्थ जो आपका है वो है एओर्टिक। तो एओर्टिक वेल्व बेसिकली क्या होता है, जो आपका लेफ्ट एट्रियम होता है यहाँ से एओर्टा जाता है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड का डिस्ट्रीब्यूशन करता है आपकी बॉडी के सारे ऑर्गन तक। तो ये जो एओर्टा होता है यहाँ पर भी एक वेल्व होता है जिसे आप कहते हैं एओर्टिक वेल्व। तो आपको क्या क्या चीज़ें याद रखनी है, एक तो चैम्बर की पोजीशन और लास्ट में आपको ये वेल्व, बस आपको इतना ही याद रखना है। और यही मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, जब हम कार्डियक फिजियोलॉजी पढ़ते हैं तो आपको यही पता होनी चाहिए। अब यदि आपको एक चीज़ और ये चीज़ कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि लास्ट में जो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो कुछ चैम्बर से जो है बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो उसको याद रखने का एक तरीका ये है कि जो हमारा हार्ट है वो हमारी लेफ्ट साइड प्रेजेंट है, वो हमारी बाई साइड प्रेजेंट है, और बाई साइड मतलब कि लेफ्ट हैंड साइड के जो एट्रियम है वो वेंट्रिकल है उसको कनेक्ट करने वाला जो वेल्व है वो है बाइकस्पिड वेल्व। तो आप बाएं साइड और बाइकस्पिड वेल्व को एक साथ याद रख सकते हैं, तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, क्योंकि ये जो वेल्व है इन्हीं की ओपनिंग जो है पोलराइजेशन डिपोलराइजेशन जब हम पढ़ेंगे तो ये हमें ओपनिंग याद रखनी ही रखनी पड़ती है। तो बाएं साइड बाइकस्पिड वाल्व और बाकी जो आपके दाएं side left right hand side की बात करेंगे तो वहां पे होते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व। तो आपको ये याद रखना है। अब नेक्स्ट आप देख लीजिए ब्लड के फ्लो के बारे में कि जो बेसिकली पाथ है वो क्या होता है। तो इसका बड़ा सिंपल सा पाथ होता है और यहाँ पर जब भी हम टर्म्स यूज करेंगे तो हम बात करेंगे ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की। कई बार हम कहते हैं प्योर एंड इम्प्योर ब्लड, तो ये जो शब्द होता है प्योर एंड इम्प्योर, यहाँ पे उसका यूज करना बहुत बेनिफिशियल नहीं है। यहाँ पर हम बात करते हैं ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की। रीजन ये है, जो हार्ट है वो बेसिकली पंप करता है, उसका काम क्या है कि जो भी आपका ब्लड है उसको बॉडी तक लेके आएगा, उसको लंग्स में लेके जाएगा और बाद में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, ठीक। और, और लंग्स में क्या होगा, ऑक्सीजनेशन एंड डीऑक्सीजनेशन ब्लड होगा। तो हार्ट में ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आते हैं। लेकिन अगर आप प्यूरिफिकेशन की बात करेंगे, जो वेस्ट मटेरियल रिमूवल होता है वो रीनल फिल्टरेशन का पार्ट है। तो यहाँ पर हम केवल टर्म्स यूज कर सकते हैं ऑक्सीजनेशन एंड डीऑक्सीजनेशन। तो प्योर एंड इम्प्योर कहने की बजाय कहेंगे ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो अगर आप इसका पाथ देखेंगे तो पाथ कैसा होता है कि सबसे पहले आपका जो हार्ट है वो बेसिकली चेस्ट एरिया में प्रेजेंट होता है। तो ऊपर में भी आपके प्योर एंड इम्प्योर ब्लड है, नीचे की साइड में भी आपके प्योर एंड इम्प्योर ब्लड है। इसीलिए यहाँ पर टू टाइप्स की वेना कैवाज होती हैं। पहला होता है आपका superior vena cava and second होता है आपका इंफीरियर वेना कैवा। तो सबसे पहले जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो आएगा आपका राइट एट्रियम में। कई के थ्रू सुपीरियर वेना कैवा जो है ऊपर वाले हिस्से से ब्लड को लेके आएगी, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, और जो इंफीरियर वेना कैवा है वो नीचे के हिस्से से आपके डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आएगी आपके राइट साइड के चैम्बर में, यहाँ पे, ठीक है, राइट एट्रियम में। अब राइट एट्रियम में क्या है, आपके ट्राइकस्पिड वेल्व है। ये ट्राइकस्पिड वेल्व जो आपके हैं ये उस ब्लड को आपके राइट वेंट्रिकल में, मीनिंग इस वाले पोर्शन में लेके आएंगे। अब जैसे ही इस पोर्शन में आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया तो ये फिर जाता है आपका पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में। पल्मोनरी आर्टरी, ये जो पल्मोनरी आर्टरी है ये बॉडी की केवल एक ही ऐसी आर्टरी है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है। बाकी जितनी भी आर्टरीज हैं वो रिस्पॉन्सिबल होती हैं आपके ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करने के लिए। लेकिन जो आपकी पल्मोनरी आर्टरी है जो आपकी राइट वेंट्रिकल से निकल के लंग्स तक जाती है वो रिस्पॉन्सिबल होती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करने के लिए। तो यहाँ से ब्लड आपका जाता है सीधा लंग्स में। लंग्स में क्या होता है, बेसिकली एल्वियोलाइज होते हैं, जहां पर जैसे ही आप ऑक्सीजन को लेते हैं तो वहां पे ब्लड में एक्सचेंज होता है। जितनी भी CO2 होगी वो आपकी वापस इन्वायरमेंट में छोड़ दी जाती है, और जो आप इन्वायरमेंट से ऑक्सीजन को लेते हैं वहां पर एल्वियोलाई के थ्रू ब्लड में जो है ऑक्सीजन का ट्रांसफर हो जाता है। जब हम रेस्पिरेशन की प्रोसेस पढ़ेंगे तब मैं ये आपको डिटेल में बताऊंगी O2 and CO2 का ट्रांसपोर्टेशन इन ब्लड। लेकिन अभी बस इतना जान लीजिए कि लंग्स में ब्लड गया है और वहां पर ऑक्सीजनेशन एंड डीऑक्सीजनेशन हुआ। तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके गई, लंग्स ने उसको ऑक्सीजन दी, CO2 बाहर खींची और बाद में जो है पल्मोनरी वेल्व ओपन हुए, ये पहुंच गई आपकी पल्मोनरी ट्रंक के थ्रू सीधा लंग्स में। यहाँ पे ऑक्सीजनेशन एंड डीऑक्सीजनेशन हुआ और पल्मोनरी वेन के थ्रू ये ऑक्सीजनेटेड जो आपका ब्लड है ये वापस आता है राइट एट्रियम में, यहाँ सॉरी लेफ्ट एट्रियम में।
तो ये जो आपकी पल्मोनरी वेन होती है ये पूरी बॉडी की केवल एक ही ऐसी वेन है जो आपकी ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है, क्योंकि most of the even even सारी ही जितनी आपकी वो वेन होती हैं वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं। तो यहाँ पर ये बस नाम आप याद रखिए कि जो पल्मोनरी वेन है वो बेसिकली रिस्पॉन्सिबल है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करने की। फिर आपका लेफ्ट एट्रियम में आया, बाएं साइड की बात हो रही है तो बाइकस्पिड वेल्व जो है वो आपके ओपन होंगे और फाइनली ये पहुंचेगा आपके लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल में कनेक्शन है आपके ये वाले योटा का। तो यहाँ से आपका ब्लड जो है वो पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो लेफ्ट आपका जो वेंट्रिकल होता है और योटा के बीच में योटिक वेल्व होते हैं जो बेसिकली आपके ब्लड फ्लो को मेंटेन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये एक पाथ है। तो ये बिल्कुल बेसिक सी इंफॉर्मेशन है। हार्ट का आपका एक एनाटॉमिकल डायग्राम है जो आपको मैंने चार पांच चीजें बताई वो याद रखना है। और फिर ये आपका हो गया ब्लड फ्लो का। लेकिन आज की जो हमारी क्लास है वो कहाँ पे है, वो है हमारी कार्डियक पोटेंशियल पे। मैंने आपको बताया कि जब भी आप हार्ट फिजियोलॉजी की बात करते हैं तो यहाँ पे टू टाइप्स के इवेंट हैं। पहले आपके इलेक्ट्रिकल है एंड सेकंड आपके मैकेनिकल इवेंट है। तो इलेक्ट्रिकल इवेंट कई के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? इंफॉर्मेशन के लिए। जब आपको कोई इंफॉर्मेशन देगा कि आ, ये इंफॉर्मेशन है तब आप उसके अगेंस्ट रिएक्शन करेंगे। जैसे आपने मुझसे कोई बात कही, फिर अब मैं आगे चल के उस पर रिएक्ट करूंगी कि मुझे उसमें क्या बोलना है। लेकिन अगर कोई कुछ कहता ही नहीं है तो बोलने का तो कोई मतलब ही नहीं है। तो वैसे ही यहाँ पे होता है कि पहले होते हैं इलेक्ट्रिकल इवेंट, मतलब इंफॉर्मेशन को दी जाती है, सेंसरी जो पार्ट में आता है। फिर आपका होता है रिफ्लेक्टरी पार्ट, मैकेनिकल पार्ट, जहाँ पे रिएक्शन को दिया जाता है कि कैसे करना है। तो इलेक्ट्रिकल इवेंट का सबसे पहला पार्ट होता है action potential. Action potential basically क्या है? इलेक्ट्रिकल जो इम्पल्स है उनका मूवमेंट है। तो एक्शन पोटेंशियल में क्या था, अगर आपको याद हो जब हमने न्यूरॉन्स में पढ़ा था तो पोलराइजेशन डिपोलराइजेशन। तो जब पोलराइजेशन एंड डिपोलराइजेशन की साथ में बात होती है, मीनिंग आप एक्शन पोटेंशियल की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी एक्शन पोटेंशियल वैसे ही होता है, बस यहाँ पे टू डिफरेंसेस होते हैं। फर्स्ट डिफरेंसेस जो आपका है, जैसे जब मैंने न्यूरॉन सेल्स में आपको एक बार मैं रिवाइज कराती हूँ कि जैसे ये आपकी न्यूरॉन सेल्स, ठीक, और ये इसकी मेम्ब्रेन है, और यहाँ पर आपकी अगेन न्यूरॉन सेल्स खत्म हो गई। तो जब मैंने आपको इसमें एक्शन पोटेंशियल बताया था तो एक बात बताई थी कि यहाँ पे आपके मैकेनिकल स्टिमुलेशन आपको मिला था। ये जो मैकेनिकल स्टिमुलेशन था वो वैसे कैसे था? टच के थ्रू आपके जो mechanical sodium bolt sodium channel ions थे वो डिसॉर्शन हुआ, सोडियम इनपुट हुआ, फिर थ्रेशोल्ड मिला, और इस तरीके से आपका एक्शन पोटेंशियल जो है चलता जा रहा था। लेकिन जैसे ही ये नर्व एंडिंग पे आता है, जैसे ही आपकी ये न्यूरॉन की लास्ट एंड पे आता है, तो यहाँ पर होती है इसकी दूसरी सेल, अब जब दूसरी सेल तक जाने के लिए इसके पास कोई कनेक्शन तो होना चाहिए, तो बेसिकली वो कनेक्शन क्या होता है कि जैसे यहाँ तक आपके पूरे सिग्नल आ जाते हैं तो यहाँ पर कुछ वेसिकल्स होती हैं जो न्यूरोट्रांसमीटर को कंटेन किए रहती हैं। ये बेसिकली आपका क्या कहलाता है, ये कहलाती है साइनेप्टिक एंडिंग। तो साइनेप्टिक जो आपकी एंडिंग होती है वहां पर कुछ वेसिकल्स होती हैं और ये वेसिकल्स जो हैं दो साइनेप्टिक क्लेफ्ट जो रहता है उसके बीच में न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज कर रही थी और ये जो न्यूरोट्रांसमीटर हैं ये फर्दर आपके दूसरे जो न्यूरॉन सेल्स थे उन पे इनके रिसेप्टर प्रेजेंट थे। जो मोस्ट ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता है वो एसिटाइलकोलिन था और वहाँ पे इसकी बाइंडिंग हो जाती थी और बाइंडिंग होने के बाद आपकी जो सेकंड सेल है वहाँ पे स्टिमुलेशन आता था। तो किस तरीके की जर्नी हुई, पहले तो आपका मैकेनिकल स्टिमुलेशन था, फिर ये इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन हुआ, देन यहाँ पे ये केमिकल स्टिमुलेशन हुआ, फिर इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन हुआ, देन अगेन केमिकल स्टिमुलेशन होगा, फिर इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन, केमिकल, इलेक्ट्रिकल। लेकिन मैकेनिकल स्टिमुलेशन केवल एक बार हुआ, बस ये आपने एक बार टच करा, फिर यहाँ से गया तो इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन, देन केमिकल जब आपकी न्यूरॉन्स के बीच में आया, फिर इलेक्ट्रिकल सेकंड न्यूरॉन में, फिर केमिकल, इलेक्ट्रिकल, केमिकल, इस तरीके से रिस्पॉन्सेस थे। तो ये तो बात हो गई आपकी न्यूरॉन सेल्स की, ठीक। फिर सेकंड जो आपका पार्ट है वो आ जाता है आपका, लेकिन अब हमें बात करनी है मायोकार्डियल एक्शन पोटेंशियल के बारे में। तो जो मायोकार्डियल एक्शन पोटेंशियल है उसमें पहली चीज तो ये है कि आपकी इस तरीके की सेल्स होती हैं, जैसे एक ये मायोकार्डियल सेल्स है एंड सेकंड है, और इनके बीच में होते हैं आपके गैप जंक्शंस। तो जैसे यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन कैसे हो रहा था वेसिकल्स के थ्रू केमिकल, यहाँ पर सीधा आपके जो सोडियम आयन है वो डिफ्यूजन के थ्रू एक मायोकार्डियल सेल से सेकंड मायोकार्डियल सेल्स में चले जाते हैं। तो एक डिफरेंस तो ये होता है कि यहाँ पर गैप जंक्शंस के थ्रू होता है, एंड सेकंड है कि यहाँ पर प्लेटो फेज बनती है। तो ये जो प्लेटो फेज होती है वो आपकी न्यूरॉन वाले एक्शन पोटेंशियल में नहीं बनती है। अब इसको जरा इससे देखो, और बाकी जितना भी सिनेरियो है वो सब सेम ही है। तो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल की बात करें तो उसका वोल्टेज था माइनस सेवेंटी, लेकिन यहाँ पर जो मैंने माइनस नाइन्टी मेंशन करा है वो near to the equilibrium condition है के प्लस आयन के लिए, क्योंकि अगर आपको याद हो कि के प्लस आयन इसीलिए डिफ्यूज होते रहते हैं इनसाइड टू आउटसाइड क्योंकि लीकी आयन चैनल्स होते हैं, और लीकी आयन चैनल्स के थ्रू पोटेशियम का जो है डिफ्यूजन होता रहता है ऑल टाइम इनसाइड से आउटसाइड की तरफ।
फिर सेकंड है इसका डिपोलराइजेशन। डिपोलराइजेशन इसमें बिल्कुल voltage gated sodium ion channel के थ्रू होता है। फिर प्लेटो फेज की बात कर लेंगे। प्लेटो फेज क्या होती है, वो एक स्टेबलाइज फेज होती है। अभी जब मैं आपको डायग्राम दिखाऊंगी तो सब चीजें क्लियर हो जाएंगी, तो परेशान बिल्कुल मत होना, ठीक। तो प्लेटो फेज के लिए रिस्पॉन्सिबल क्या होता है कि एक जैसे डीपोलराइजेशन हुआ तो आपका ग्राफ जो है, जहां आपकी मेम्ब्रेन अभी नेगेटिवली चार्ज थी वो पॉजिटिव की तरफ जाने लगी, और जैसे ही ये जीरो मिली वोल्ट पे आता है तो एक स्टेबलाइजेशन की फेज बन जाती है, जो कई की वजह से होती है, जो होती है आपकी, एक तो आपका पोटेशियम भी उसी टाइम सिक्रेट होता है और सेकंड आपकी कैल्शियम की परमेबिलिटी बढ़ जाती है, कैल्शियम की। अब ये क्या होता है कि जैसे आपकी ये मेम्ब्रेन है मायोकार्डियल सेल्स की, तो होगा क्या कि यहाँ पे सोडियम प्रेजेंट है आउटर साइड में एंड कैल्शियम प्रेजेंट है, और इनर मेम्ब्रेन पे आपके पोटेशियम प्रेजेंट है। तो क्या होगा कि जैसे ही एक्शन पोटेंशियल इनिशिएट होगा तो ये सोडियम आपके अंदर आना शुरू होते हैं, और जैसे ही ये जीरो मिली वोल्ट पे पहुंचते थे तो मैंने आपको क्या बताया था, voltage gated sodium ion channel के जो इनएक्टिवेशन गेट है वो क्लोज होते हैं पहले। अगर जिसने भी एक्शन पोटेंशियल का पुराना लेक्चर नहीं देखा है जो इससे पहले अपलोड हुआ था, पहले जाके वो देख लें, क्योंकि जब आप वो देखेंगे तभी आपको ये पार्ट समझ में आएगा। फिर उसके बाद क्या होता है कि एट द सेम टाइम ये बस अलग से एक फिनोमिना होता है कि जब हाइपर पोलराइजेशन की स्टेज, सॉरी रिपोलराइजेशन की स्टेज आने लगती है, क्योंकि डिपोलराइजेशन के बाद क्या होता था कि वोल्टेज गेटेड जो आपके पोटेशियम आयन चैनल्स थे वो एक्टिवेट हो जा रहे थे और पोटेशियम का जो है आउटफ्लक्स करने लगे थे इसको मेंटेन करने के लिए। तो इस सिचुएशन में क्या हो रहा था, उसी टाइम पे आपके जो long type calcium ion channel है वो भी एक्टिवेट हो जाते हैं। तो एक ऐसी फेज आती है ना कि वहां पे कैल्शियम भी अंदर आ रहा है और पोटेशियम बाहर जा रहा है, तो जो काम अभी सोडियम का था वो ले लिया आप कैल्शियम ने, तो डिपोलराइजेशन एंड रिपोलराइजेशन दोनों ही चीजें हो रही हैं। तो क्या होगा, जो अभी आपकी मेम्ब्रेन का पोटेंशियल इंक्रीज हुआ और डिक्रीज होने वाला था, तो बीच में एक फेज आ गई, ना इंक्रीज होगा ना डिक्रीज होगा, स्टेबलाइज हो जाएगा, that is called plateau phase. अभी जब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बताऊंगी तो सब समझ में आ जाएगा। फिर नेक्स्ट क्या है, एल टाइप। तो ये जो एल टाइप चैनल्स होते हैं कैल्शियम के, जिन्हें कहा जाता है लॉन्ग लास्टिंग कैल्शियम चैनल, ये जो लॉन्ग लास्टिंग कैल्शियम चैनल होते हैं यही आपके डिपोलराइजेशन को मेंटेन करते हैं, लेकिन इनकी ओपनिंग स्लो होती है। इनकी ओपनिंग कब होती है, जब voltage gated sodium ion channel अपना काम कर लिए होते हैं, उसके बाद इनको याद आता है और तब इनकी ओपनिंग होती है।
फिर बैलेंस्ड आयन की यदि आप बात करें तो क्या है आपका कैल्शियम का इन्फ्लक्स और जो आपका पोटेशियम का आउटफ्लक्स है वो बेसिकली रिस्पॉन्सिबल है प्लूटो फेज के फॉर्मेशन के लिए। अब रिपोलराइजेशन, रिपोलराइजेशन में आपको पता है कि जो आपके एल टाइप चैनल होंगे, क्योंकि voltage gated sodium ion channel को तो आपने इनएक्टिवेट कर दिया, लेकिन अब इस फिनोमिना में जब तक आप कैल्शियम आयन चैनल को भी इनएक्टिवेट नहीं करेंगे तब तक बात नहीं बनेगी। तो इनका इनएक्टिवेशन होगा plus voltage gated potassium ion channel की हो जाएगी ओपनिंग और आपकी जो मेम्ब्रेन है वो रिपोलराइजेशन स्टेज में पहुंच जाएगी। अब ये क्या है कि जो डिफ्यूजन है सोडियम का एक मायोकार्डियल सेल से दूसरी मायोकार्डियल सेल्स में, वो होता है गैप जंक्शंस के थ्रू। तो यहाँ पर आपका जो एक्शन पोटेंशियल है वो न्यूरॉन सेल से टू टाइप से डिफर करता है। पहला जो है आपका वो है आपका कि डिफ्यूजन गैप जंक्शन के थ्रू होगा, एंड सेकंड जो है यहाँ पर एक अनदर फेज का फॉर्मेशन होता है that is called plateau phase. अब ये देखो, ये है डायग्राम, इस डायग्राम के थ्रू आपकी सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब यहाँ पे देखिए, जैसे आप ये मान लीजिए कि ये माइनस सेवेंटी है, तो माइनस सेवेंटी आपकी क्या थी बेसिकली, माइनस सेवेंटी नहीं, इसको माइनस नाइन्टी मानो, माइनस सेवेंटी आपका कुछ यहाँ। तो जो आपका माइनस नाइन्टी है, माइनस नाइन्टी क्या है, एक्विलिब्रियम की फेज है जो पोटेशियम आयंस के लिए है। मतलब माइनस सेवेंटी जो है वो आपका रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल है। अगर आप नॉर्मली इलेवेंथ ट्वेल्थ इवन बीएससी में पढ़ेंगे तो आप कहेंगे कि रेस्टिंग मेम्ब्रेन फेज माइनस सेवेंटी है, बिल्कुल मैंने कहा, लेकिन माइनस नाइन्टी से ही आपका एक्शन पोटेंशियल होना शुरू होता है, क्योंकि लीकी आयन चैनल्स के थ्रू उनका डिफ्यूजन जो है वो कंटिन्यू हो रहा है पोटेशियम का। जब पोटेशियम का आउटसाइड की तरफ डिफ्यूजन हो रहा है तो अगर ये आपकी माइनस सेवेंटी भी थी, लेकिन जब पोटेशियम जा रहे हैं बाहर की तरफ, तो मतलब पॉजिटिव आयन जब बाहर की तरफ जा रहे हैं तो इसकी नेगेटिव नेगेटिविटी बढ़ेगी, तो ये माइनस नाइन्टी पे पहुंचेगा। तो इसीलिए इस ग्राफ में अगर आप किसी भी स्टैंडर्ड बुक को उठा के देखेंगे, स्पेशली मैं मेडिकल फिजियोलॉजी की बात कर रही हूँ, तो वहाँ पर जो एक्शन पोटेंशियल का इनिशिएशन है बेसिकली माइनस नाइन्टी पे आपको कोई भी ग्राफ माइनस नाइन्टी पे ही दिखाई देगा। तो ये जो है ये आपका माइनस नाइन्टी है। यहाँ से अब आपका क्या हुआ कि डिपोलराइजेशन हुआ। डिपोलराइजेशन होगा meaning voltage gated sodium ion channel activate होंगे। पहले स्टिमुलस मिला, थ्रेशोल्ड पे पहुंचा, थ्रेशोल्ड क्या था आपका माइनस सिक्सटी था, और डिपोलराइजेशन होना हुआ शुरू। फिर यहाँ पर ये जो स्टेज थी, अब यहाँ पे ये आपकी स्टेज कहलाती है प्लेटू फेज। तो जो आपकी प्लेटू फेज थी वहां पर क्या हुआ कि ये जो आपका जीरो वोल्टेज था, इस जीरो वोल्टेज पे आपके voltage gated calcium ion channel भी एक्टिवेट होना शुरू होते हैं। तो जैसे ये एक्टिवेट होंगे तो क्या होगा कि आपके कैल्शियम आयन आउटसाइड थे, तो अब ये आने लगे अंदर। आपने सोडियम के वोल्टेज गेटेड आयन चैनल्स को भले बंद कर दिया, लेकिन पोटेशियम तो अभी एक्टिवेट, सॉरी कैल्शियम के चैनल्स अभी एक्टिवेटेड हैं। तो होगा क्या कि कैल्शियम का जैसे डिफ्यूजन होगा और एट द सेम टाइम आपका जो पोटेशियम है उसका आउटफ्लो हो रहा है, मतलब पोटेशियम तो अपने हाइपर पोलराइजेशन या रिपोलराइजेशन के लिए भी तैयार हो रहा है। तो एक ऐसी स्टेज जहां पे जितने पॉजिटिव अंदर आ रहे हैं वो ही पॉजिटिव बाहर जा रहे हैं, तो मेंटेन कर रहे हैं एक दूसरी पोटेंशियल्स के लिए, मतलब कि ये रिपोलराइजेशन को भी और डिपोलराइजेशन दोनों को मेंटेन कर रहे हैं। तो ना रिपोलराइजेशन होगा ना डिपोलराइजेशन होगा और प्लेटू फेज का फॉर्मेशन हो जाता है। फिर अब क्या होगा, अब आपकी जो थर्ड स्टेज है वहां पर कैल्शियम चैनल जो है वो क्लोज हो जाएंगे और जो आपके पोटेशियम है voltage gated potassium ion channel वो स्टिल ओपन रहेंगे। तो ओपन रहेंगे मतलब मेम्ब्रेन जो है वो आपकी रिपोलराइजेशन में आ रही है। रिपोलराइजेशन में कैसे आ रही है, क्योंकि ये जो अब आपके पोटेशियम है इनका आउटफ्लो जो है बाहर की तरफ हो रहा है और मेम्ब्रेन में जितने भी कैल्शियम है सोडियम आने की वजह से पॉजिटिविटी बढ़ गई थी, अब पोटेशियम पॉजिटिवली चार्ज्ड है बाहर की तरफ जा रहे हैं तो पॉजिटिव चार्ज कम हो रहा है, तो मेम्ब्रेन अगेन जो है रिपोलराइजेशन की स्टेज में आ रही है, मतलब कि नेगेटिव चार्ज की तरफ आ रही है। तो बिल्कुल वो ये इसका जो टोटल ड्यूरेशन है वो पॉइंट थ्री सेकेंड होता है। डीपोलराइजेशन एंड रिपोलराइजेशन मतलब एक एक्शन पोटेंशियल जो साइकिल है वो पॉइंट थ्री सेकेंड्स की होती है। तो अब आप समझ गए पहले सिंपल क्या होगा कि मायोकार्डियल सेल, अभी हम मायोकार्डियल सेल्स की बात कर रहे हैं। हार्ट में टू टाइप के पोटेंशियल्स होते हैं, एक तो मायोकार्डियल सेल्स में अलग एक्शन पोटेंशियल होता है और दूसरा होता है आपकी नोडल सेल्स जो S A and A V node में होती हैं, उनमें अलग तरीके का एक्शन पोटेंशियल होता है। तो वो भी एकदम समझ में आ जाएगा। इसमें पहले क्या होगा कि कहीं से स्टिमुलस मिलेगा, जैसे ही स्टिमुलस मिलेगा तो थ्रेशोल्ड होगा जो माइनस सिक्सटी होगा, फिर उसके बाद डिपोलराइजेशन होगा जो voltage gated sodium ion channel के थ्रू होगा, फिर प्लेटू फेज का फॉर्मेशन बनेगा जहां पर आपके calcium ion channel plus voltage gated potassium ion channel both open रहेंगे, तो इनफ्लक्स एंड आउटफ्लक्स होता रहेगा आपका पॉजिटिव चार्ज आयन का, स्टेबिलिटी बनी रहेगी। फिर नेक्स्ट आएगा आपका रिपोलराइजेशन, और रिपोलराइजेशन में आपके voltage gated potassium ion channel opening होती है, जिस वजह से जो आपका पॉजिटिव चार्ज है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर की जगह बाहर जाने लगता है और मेम्ब्रेन जो है वो नेगेटिविटी की तरफ शिफ्ट होने लगती है। तो ये समझ में आया, बिल्कुल वैसा ही है जैसे आपने एक्शन पोटेंशियल मैंने लास्ट टाइम पढ़ाया था वो ही है, बस फर्क क्या है, एक तो गैप जंक्शन का कि एक मायोकार्डियल सेल से सेकंड मायोकार्डियल सेल्स में जब डिफ्यूजन होगा, स्टिमुलेशन जाएगा तो वो जाएगा गैप जंक्शन के थ्रू, मतलब सोडियम आयन चैनल, सोडियम आयंस जो है वो गैप जंक्शन के थ्रू जाएंगे, एंड सेकंड प्लेटू फेज है। अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं परमिएबिलिटी की। अब ये ग्राफ है, जरा इसको समझ लो। कई बार क्या करते हैं ना, CSIR सीधा ग्राफ ही दे देते हैं और आपसे पूछ लेते हैं, ये बस ये वाला नहीं लिखा रहेगा, पूरा लिखा रहेगा कि कौन सा, अब बताइए क्या है, ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है।
तो मैंने टाइम आपको पहले ही बताया, टोटल एक साइकिल में कितना लगेगा, पॉइंट थ्री सेकेंड लगता है। यदि अब आप परमिएबिलिटी की बात करें तो ये वाला जो टाइमिंग है, अब आप सिंपल ही समझ रहे हैं कि इस तरफ जो टाइमिंग होगा, मतलब पॉइंट थ्री साइड का जो टाइमिंग एक होगा वो रिपोलराइजेशन, अगर आप मोटा मोटा हिसाब लगाएं तो पॉइंट थ्री जीरो का हाफ होगा पॉइंट वन फाइव। तो पॉइंट वन फाइव की जो इस तरफ की स्टेज है वो डिपोलराइजेशन को डिनोट करेगी और जो बाद की फेज है वो रिपोलराइजेशन को वो करेगी। तो ये जो आपका टाइमिंग होता है बेसिकली, यहाँ पर सोडियम की परमिएबिलिटी सबसे ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि डिपोलराइजेशन हो रहा है। यहाँ पर पोटेशियम की बिल्कुल परमिएबिलिटी होती है लेकिन बहुत कम होती है, और इसकी परमिएबिलिटी जाके सबसे ज्यादा बढ़ती है जब ये हाइपरपोलराइज्ड स्टेज में होती है। और थर्ड जो आपका मीडियल टाइम होता है जहां पर प्लेटो फेज का फॉर्मेशन होता है, वहां पर आपकी कैल्शियम की परमिएबिलिटी सबसे ज्यादा होती है। तो अब आप, आपको बस इतना याद रखता है कि इनिशियली डिपोलराइजेशन होगा, सोडियम की परमिएबिलिटी सबसे ज्यादा रहेगी, फिर प्लेटो फेज में आपका कैल्शियम रहेगा, और फिर आपका जब रिपोलराइजेशन होगा तो पोटेशियम रहेगा। तो बस आपको इतना ही याद रखना है और ये ग्राफ बस आपको इतना ही डिनोट कर रहा है कि टाइम टू टाइम कौन से ऐसे आयन हैं जिनकी परमिएबिलिटी बढ़ रही है घट रही है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं नोडल सेल्स एक्शन पोटेंशियल के बारे में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि मायोकार्डियल ठीक है, लेकिन जितनी भी फिजियोलॉजी है, चाहे आप ईसीजी की बात करें या फिर आप कार्डियक साइकिल की बात करें, वो पूरी डिपेंड करती है आपकी नोडल सेल्स एक्शन पोटेंशियल पे, मीनिंग आपके एसए नोड और AV node contraction and relaxation पे। तो पहले तो ये जान लीजिए ये जो नोडल एक्शन पोटेंशियल होता है वो कहाँ होता है, एक तो एसए नोड में होता है और एवी नोड में होता है। बेसिकली एसए नोड में ही होता है क्योंकि जो एसए नोड है वो आपके एक्शन पोटेंशियल को फायर करता है। एसए नोड आपका पेसमेकर है, पेसमेकर है मीनिंग कि एक्शन पोटेंशियल आपका यहीं से शुरू होता है, इसको किसी एक्सटर्नल स्टिमुलाई की जरूरत नहीं होती। इनके पास सेल्फ में इतनी कैपेसिटी होती है कि ये खुद का एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर लेते हैं। अब ये ऐसा क्यों हुआ? देखो नेचर में या फिर जो हमारी बॉडी फिजियोलॉजी चल रही है तो नेचर ने उसको बस ऐसे ही ड्रॉ नहीं करा है कि बस मन किया तो उठ के ड्रॉ कर दिए। हर एक पार्ट का एक इम्पॉर्टेंस है। यदि आप हार्ट के एक्शन पोटेंशियल की बात करेंगे, स्पेशली मैं कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन की बात कर रही हूँ जो आपके SA node and AV node की वजह से होता है, तो हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन के लिए मतलब बहुत ज़्यादा आपको पोटेंशियल की ज़रूरत नहीं है, बहुत बड़े स्टिमुलेशन की ज़रूरत नहीं है। एक छोटा सा स्टिमुलेशन भी आपका कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इसीलिए क्या करा बॉडी ने, कि एसए नोड और एवी नोड को ही ये वाली मिनिस्ट्री दे दी कि भाई आप एक काम कर लीजिए कि हार्ट की जितनी भी रिएक्शंस हैं, जो भी इसके इलेक्ट्रिकल पार्ट हैं या मैकेनिकल रिएक्शंस हैं, वो सब आप देख लीजिए। तो एसए नोड के पास जब ये कैपेसिटी आई तो एसए नोड करता क्या है कि ये सेल्फ का सेल्फ का जो है स्टिमुलेशन पूरी हार्ट में देता है। मतलब कौन कौन सी जगह पे, जैसे एट्रियम को कॉन्ट्रैक्ट करना है, वेंट्रिकल को कॉन्ट्रैक्ट करना है, उसका एक पाथ होता है जो आगे चल के हम पढ़ लेंगे। तो एसए नोड की वजह से ही आपके हार्ट का मायोजेनिक या ऑटोजेनिक इन नेचर है एक्शन पोटेंशियल के मामले में। तो पहले क्या आता है, जैसे पेसमेकर पोटेंशियल। तो pacemaker potential basically nodal cells like SA node ये स्लोली डीपोलराइज्ड होती हैं। स्लोली डीपोलराइज्ड होती हैं इसीलिए होती हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा इनको स्टिमुलेशन की ज़रूरत नहीं, और यहाँ पर sodium voltage gated ion channel जैसा कोई कंसेप्ट नहीं है। यहाँ है कैल्शियम वोल्टेज गेटेड आयन या फिर जो आपके एल टाइप चैनल्स होते हैं, जो लॉन्ग लास्टिंग कैल्शियम चैनल्स होते हैं, उनके थ्रू डिपोलराइजेशन होता है। अब ये क्यों होता है, कैसे होता है, उसकी मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको पूरी मैकेनिज्म बता दूंगी, अभी बस यही जान लीजिए। तो पहली चीज़ तो ये है, ये स्लोली डिपोलराइज्ड होते हैं, ये याद रखने की आपको ज़रूरत है। पेसमेकर की यदि आप मैकेनिज्म की बात करें तो यहाँ पर थ्री आयन चैनल्स के थ्रू ये पूरी मैकेनिज्म एक्शन कैरी करी जाती है। पहले है आपके F type channel. F type channel meaning की फनी चैनल है। ये क्या करते हैं, इनवर्ड सोडियम करंट, मतलब कि जो सोडियम के लिए यहाँ मैंने बताया वोल्टेज गेटेड आयन चैनल्स नहीं है, स्टिल सोडियम तो प्लाज्मा जो आपकी मेम्ब्रेन है, जो आपकी नोडल सेल्स है, उसकी जो मेम्ब्रेन है उसके आउटसाइड प्रेजेंट होगा। तो बिल्कुल कुछ चैनल्स होते हैं that is called funny channel, F type of channel, जहां पर बिल्कुल माइन्यूट सा इनवर्ड, मतलब आउटसाइड से इनवर्ड मूवमेंट होता है सोडियम का। सेकंड जो होते हैं वो होते हैं आपके टी टाइप कैल्शियम चैनल, जिसे कहा जाता है ट्रांजिएंट कैल्शियम चैनल। ये भी बिल्कुल ब्रीफ इनवर्ड कैल्शियम करंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। छोटा सा इलेक्ट्रिकल करंट जो आपके कैल्शियम आयन के डिफ्यूजन के लिए आउटसाइड से इनर साइड लाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, बस उतने के लिए है। लेकिन इनका फंक्शन है, अभी जब मैं आपको ग्राफ बताऊंगी तो अच्छे से समझा दूंगी। फिर है आपका डिपोलराइजेशन। तो डिपोलराइजेशन बेसिकली होना है आपके L type calcium ion channel से, और ये जो एल टाइप है ये voltage gated calcium ion channel होते हैं, जिन्हें कहा जाता है एल टाइप चैनल या long lasting calcium ion channel. और इन्हीं के थ्रू जो है आपका एक्शन पोटेंशियल कंडक्ट किया जाता है इन एसए नोड, ठीक है, या नोडल सेल्स में। फिर नेक्स्ट है आपका प्रोलॉन्ग्ड एक्शन पोटेंशियल। तो प्रोलॉन्ग्ड एक्शन पोटेंशियल मीनिंग क्या है कि जो आपके L type calcium ion channel हैं वो उनके थ्रू होगा आपका action potential followed by voltage gated potassium ion channels जो हैं उनसे होगा आपका रिपोलराइजेशन। मतलब इस लाइन का सिंपली सा मतलब ये है कि जो आपके एल टाइप चैनल्स हैं वो डिपोलराइजेशन के लिए है, एंड अगेन रिपोलराइजेशन का फिनोमिना सब जगह सेम है। आप चाहे न्यूरॉन सेल्स की बात करें, आप चाहे मायोकार्डियल सेल्स की बात करें या नोडल सेल्स की बात करें, यहाँ पर रिपोलराइजेशन सबका सेम होता है। फिर आता है ऑटोमेटिसिटी। अब ये तो मैंने वैसे भी आपको बता दिया कि जो आपका पेसमेकर है, जो आपका एसए नोड है, उसके बाद वैसे भी सेल्फ ऑटोमेटिसिटी होती है कि जो स्पॉन्टेनियस रिदमिक या फिर सेल्फ एक्साइटेशंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। फिर जो एसए नोड है वो एक मिनट में हंड्रेड टाइम एक्शन पोटेंशियल को दे सकता है, समझ रहे हैं, एक मिनट में hundred time action potential generate करता है, मतलब depolarisation and repolarisation hundred time. तो ये भी आप इंफॉर्मेशन याद रखिए। तो यहाँ पे कुछ नहीं, बस मैंने यही बताया कि थ्री टाइप्स के चैनल है। पहला आपका एफ टाइप है या फनी चैनल है, जो सोडियम का जो माइन्यूट सा इनवर्ड आएगा अमाउंट उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। सेकंड है आपके टी टाइप कैल्शियम चैनल, जिसे ट्रांजिएंट कैल्शियम चैनल कहते हैं, जो अगेन आपके छोटा सा जो अमाउंट आना है कैल्शियम का उसके लिए रिस्पॉन्स। अब ये कहाँ आएंगे ये अभी ग्राफ में बता दूंगी। और थर्ड है आपके एल टाइप चैनल, जो लॉन्ग लास्टिंग कैल्शियम चैनल है, जो बेसिकली रिस्पॉन्सिबल है आपके डीपोलराइजेशन के लिए इन नोडल सेल्स। फिर रिपोलराइजेशन होगा आपका voltage gated potassium ion channels के थ्रू। अब देखिए ये डायग्राम है आपका नोडल सेल एक्शन पोटेंशियल का। अगर अब आपको कोई भी चीज़ में कंफ्यूजन हो रहा है अभी पढ़ते टाइम तो परेशान मत होना, क्योंकि एट द लास्ट सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जब हम पढ़ते हैं ना तो बहुत सारी चीज़ें हमें नहीं समझ में आती, लेकिन जैसे जैसे हम आगे चलते हैं तो उनका कनेक्शन बनता है, तो सब चीज़ समझ में आती है। तो परेशान बिल्कुल नहीं होना है इस क्लास में। चलो अब ये क्या है, ये है आपकी मेम्ब्रेन पोटेंशियल और यहाँ पर अगेन टाइम मेंशन करा है, तो इसमें भी टाइम क्या है, पॉइंट थ्री सेकेंड्स का ही है। अब पहले मैंने आपसे क्या बताया था, ये जो आपकी सोडियम है जो एंटर होना है, मतलब ये आपकी मेम्ब्रेन है कौन सी सेल्स की, नोडल सेल्स की, क्योंकि हम नोडल एक्शन पोटेंशियल पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, सोडियम प्रेजेंट होगा, कैल्शियम भी प्रेजेंट होगा और यहाँ पर इनसाइड पोटेशियम होगा। तो ये जो आपका सोडियम है ये आपका एफ चैनल के थ्रू ही आता है और ये वाला जो आपका कैल्शियम है ये आता है voltage gated calcium ion channels के थ्रू। लेकिन यहाँ पर एक टाइप के और कैल्शियम आयन चैनल्स होते हैं, that is called T type या जिनको ट्रांजिशन कहा जाता है। और ये जो टी टाइप है ये भी जो छोटा सा ब्रीफ अमाउंट होता है, ब्रीफ करंट होता है कैल्शियम का, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अब देखो इसको ध्यान से बस इतना सुनो, मेम्ब्रेन रेस्टिंग स्टेज में है, एसए नोड वर्क नहीं कर रहा है, एसए नोड रेस्टिंग स्टेज में है, मेम्ब्रेन रेस्टिंग स्टेज में है, फिर क्या होगा, और सडन एसए नोड ने फिर फायर करा, एसए नोड ने जैसे ही फायर करा तो अब ये क्या कह रहा है कि मेम्ब्रेन हो जाए रिपोलराइजेशन। तो होगा क्या यहाँ पे कि यहाँ पे जैसे आप ये मान के चलिए कि आपकी माइनस नाइन्टी, माइनस सेवनटीन ये रेस्टिंग मेम्ब्रेन स्टेज मानी जाती है। यहाँ पर एक चीज़ और होता है, यहाँ पर जो ये थ्रेशोल्ड पोटेंशियल होता है वो होता है माइनस फोर्टी। अभी जब हमने मायोकार्डियल सेल्स की बात करी, जब अभी हमने न्यूरॉन सेल्स की पहले बात करी थी तो कितना था उसमें, माइनस सिक्सटी था, यहाँ पर क्या है माइनस फोर्टी है। तो रेस्टिंग स्टेज में है और जैसे ही एसए नोड ने फायर करा, इसको स्टिमुलेशन मिला, तो ये सबसे पहले आपके एफ टाइप चैनल जो है वो एक्टिवेट हो जाएंगे। ये जो एफ टाइप चैनल है ये क्या करेंगे, सोडियम का इन्फ्लक्स करा देंगे अंदर की तरफ सोडियम को लेकर, लेकिन बहुत माइन्यूट, एकदम ना के बराबर, लेकिन आएंगे जरूर। तो उसके थ्रू जैसे ही ये अंदर आता है तो अंदर आने की वजह से क्या होगा कि आपकी मेम्ब्रेन थ्रेशोल्ड की तरफ जाना शुरू हो जाएगी, थ्रेशोल्ड पोटेंशियल की तरफ। एट द सेम टाइम आपके टी टाइप चैनल्स एक्टिवेट होते हैं, जिन्हें कहा था ट्रांजिएंट कैल्शियम चैनल। तो ये टी टाइप भी आपके कैल्शियम को अंदर लाना शुरू कर देते हैं। कैल्शियम जैसे ही आपका अंदर आएगा तो अब क्या है, मेम्ब्रेन जो आपकी माइनस सेवेंटी माइनस नाइन्टी थी, अभी अपनी थ्रेशोल्ड पोटेंशियल सॉरी ये अपनी एक्शन मेम्ब्रेन पोटेंशियल को कैरी कर रही है पॉजिटिव की तरफ। और जैसे ही ये माइनस फोर्टी पे पहुंचेगा तो माइनस फोर्टी पे voltage gated calcium ion channel हो जाते हैं आपके ओपन, क्योंकि जो voltage gated calcium ion channel के एक्टिवेशन के लिए जो वोल्टेज है वो क्या है, वो है माइनस फोर्टी। तो माइनस फोर्टी तक ले जाने वाले जो दो चैनल है वो है एफ टाइप एंड सेकंड है टी टाइप। तो अब आप समझ में आ गया कि जो एफ टाइप है वो जो और जो टी टाइप है उनका डीपोलराइजेशन में भले ही रोल नहीं है, लेकिन थ्रेशोल्ड तक ले जाने के लिए उस पोटेंशियल का बहुत बड़ा रोल है। तो जो आपके एफ टाइप चैनल्स होते हैं और वो और जो आपके टी टाइप चैनल्स होते हैं ये मेम्ब्रेन की रेस्टिंग स्टेज को आपके थ्रेशोल्ड पोटेंशियल तक लेके जाते हैं। कैसे? इन्फ्लक्स करेंगे सोडियम का एंड कैल्शियम का। जैसे ही आपके पोटेंशियल पे पहुंची, मतलब माइनस फोर्टी पे पहुंची, फिर आपका डीपोलराइजेशन होगा। डीपोलराइजेशन यहाँ किस वजह से हो रहा है? Voltage gated calcium ion channels की वजह से। और जैसे ही आपका ये और ये जीरो पे पहुंचा तो यहाँ पर अब प्लेटू स्टेज नहीं बनती, क्योंकि यहाँ पर अब कैल्शियम और पोटेशियम का इनवर्ड आउटवर्ड मूवमेंट नहीं है, वो केवल आपको मायोकार्डियल सेल्स में मिलेगा। अब यहाँ पर क्या है कि जो हमारा हार्ट है उसको बहुत ऐसा नहीं कि जैसे ओवरशूट या ओवर स्टेट आपने न्यूरॉन्स में पढ़ी थी, यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली नहीं होती, ऑल्दो होती है लेकिन मोस्ट प्रोबेबली नहीं होती। जब हार्ट आपकी हार्ट बीट सडन इंक्रीज हो जाती है, जब आपका सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है, तब जाके वो आपको स्टेज देखने को मिलती है। बाकी अगर आप नॉर्मल एक्शन पोटेंशियल की बात करेंगे तो क्या हुआ, डीपोलराइजेशन हुआ, और जैसे ही आपकी मेम्ब्रेन पॉजिटिव की तरफ जाने लगी तो voltage gated potassium ion channel activate हो जाते हैं और फिर ये के प्लस आयन का आउटवर्ड फ्लो होने लगेगा और आपकी मेम्ब्रेन जो है वो रिपोलराइज्ड हो जाएगी। तो समझ में आया, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बस आपको तीन चीज़ें याद रखनी है। पहली चीज़, इसका जो थ्रेशोल्ड पोटेंशियल है वो है माइनस फोर्टी।
और इसमें कौन से आपका जो पहला थ्रेशोल्ड तक ले जाने के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगे एक्टिवेशन, कौन कौन से चैनल्स का, एफ टाइप चैनल का एंड टी टाइप चैनल का। और डीपोलराइजेशन के लिए आपका रिस्पॉन्सिबल रहेगा एक तो voltage gated calcium ion channels. तो ये इसमें जो है डिफरेंस हो जाता है, इसमें थ्री टाइप्स के जो चैनल हैं, स्पेसिफिक चैनल हैं, वो इन्वॉल्व हो जाते हैं। लेकिन ये जो लॉन्ग लास्टिंग या एल टाइप चैनल है, ये आपके मायोकार्डियल एक्शन पोटेंशियल में भी इन्वॉल्व थे। कहाँ? जब प्लेटू फेज का फॉर्मेशन हो रहा था, जब कैल्शियम का इनवर्ड मूवमेंट हो रहा था, क्योंकि मैंने आपको बताया जो long type calcium ion channels होते हैं वो वोल्टेज गेटेड आयन चैनल्स हैं और वो एक्टिवेट होते हैं माइनस फोर्टी वोल्टेज पे। तो माइनस फोर्टी वोल्टेज जब आपका मायोकार्डियल सेल्स पे भी आना शुरू होता है तो आपके वहां पर भी ये एक्टिवेट होना शुरू हो जाते हैं और प्लेटू फेज जो है वहां पर भी उनकी वजह से होती है। और यहाँ पर डीपोलराइजेशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल आपके voltage gated L type calcium ion channel होते हैं। तो ये नोडल सेल्स का एक्शन पोटेंशियल हो गया। अब हम इसकी परमेबिलिटी जान लेते हैं। तो इसकी परमेबिलिटी भी बिल्कुल इतनी सिंपल है कि जैसे अगर आप टाइम की बात करें तो इसमें टाइम का ड्यूरेशन पॉइंट थ्री सेकेंड ही है। तो अब आपको पता है जब ज़ीरो पॉइंट वन फाइव सेकेंड की बात है, मतलब एक ऐसी स्टेज है जहाँ की आ, इस तरफ जो ज़ीरो से लेके ज़ीरो पॉइंट वन फाइव की जो एरिया रहेगा वहाँ पर डिपोलराइजेशन है, फिर स्टेबलाइजेशन हो जाएगा। स्टेबलाइजेशन नहीं, मैं बता रही हूँ टाइम का स्टेप, मतलब बीच मिडिल पार्ट है। देन ये वाला जो है ये है रिपोलराइजेशन। तो आप देखिए कि सबसे ज़्यादा इनिशियली इनिशियली परमेबिलिटी है आपके एफ टाइप चैनल की। तो जो आपके एफ टाइप चैनल में सोडियम की परमेबिलिटी है वो बिल्कुल इनिशिएशन में जो थी वो आपकी ज़्यादा थी, फिर उसके बाद वो स्टेबलाइज रही आई। फिर जब ये रिपोलराइजेशन हुआ तब इसकी परमेबिलिटी, मतलब इसकी परमेबिलिटी अगर आप दूसरे आयन के कंपैरिजन में देखोगे तो सबसे ज़्यादा कम है। यदि CSIR कभी आपको इस तरीके का कोई ग्राफ पूछता है और अगर आपके पास इस तरीके की लाइन्स उनने खींच दी हैं और परमेबिलिटी के बारे में पूछ रहा है तो आपको ये पता होना चाहिए अगर सबसे कम लाइन, अगर जैसे वन टू थ्री एंड फोर, यहाँ पे फोर टाइप्स की लाइन बनी हुई है, ठीक है, तो सबसे जो नीची है, सबसे ज़्यादा जो लोअर पार्ट में है वो बेसिकली आपकी कौन सी है, वो सोडियम की परमेबिलिटी को दिखाती है, क्योंकि यहाँ पर नोडल सेल्स में, नोडल सेल्स एक्शन पोटेंशियल के दौरान सोडियम की परमेबिलिटी सबसे कम देखने को मिलती है। फिर सेकंड नंबर पे आपके कौन सा आएगा, टी टाइप। जो T type calcium ion channels थे उनमें बहुत ब्रीफ इनवर्ड मूवमेंट हो रहा था आपका कैल्शियम का। फिर जो सबसे ज्यादा है वो कौन से थे, वो एल टाइप चैनल थे, क्योंकि डीपोलराइजेशन के दौरान जो भी आयंस का डिफ्यूजन होता है, डीपोलराइजेशन जब हमने एक्शन पोटेंशियल में पढ़ा, जब हमने मायोकार्डियल सेल्स में पढ़ा, तो सबसे ज्यादा परमेबिलिटी वहां सोडियम की थी और यहाँ पर डीपोलराइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है आपके कैल्शियम आयन चैनल्स, तो कैल्शियम की परमेबिलिटीज यहाँ पे सबसे ज्यादा रहेगी।
फिर जब आपका हाइपर पोलराइजेशन की स्टेज आती है तो कौन सी परमेबिलिटी रहेगी, आपकी पोटेशियम की रहेगी। बस आपको इतना ही याद रखना है कि इनिशिएशन में परमेबिलिटी सोडियम की हाई होती है, फिर उसके बाद आपकी पोटेशियम की हाई होती है जो टी टाइप्स के चैनल्स के थ्रू इनवर्ड मूवमेंट होता है। फिर उसके बाद आपके voltage gated calcium ion channels आएंगे, उनकी परमेबिलिटी भी हाई होती है डिपोलराइजेशन के टाइम यहाँ वाली स्टेज में। और फिर जो आपका हाफ टाइम होता है एक्शन पोटेंशियल का, वहां पर कैल्शियम की परमेबिलिटी ज़्यादा होती है क्योंकि इस टाइम रिपोलराइजेशन की stage and voltage gated calcium ion potassium ion channels activated है। तो ये बात समझ में आ गई। अब नेक्स्ट जो है ये है Cardiac Action Potential। अब हमने मायोकार्ड मायोकार्डियम सेल्स में एक्शन पोटेंशियल पढ़ा, हमने नोडल सेल्स में पढ़ा। जब मैं नोडल सेल्स में आपको बता रही थी तो मैंने आपको एक बात मेंशन करी थी कि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हमारा नोडल सेल्स का एक्शन पोटेंशियल ही है, क्योंकि पूरी कार्डियक फिजियोलॉजी उसी एक्शन पोटेंशियल पे चलती है। ठीक, तो होता क्या है, ये जो है ये बेसिकली डायरेक्शन है कि एक्शन पोटेंशियल कहाँ कहाँ से मूव करता है। जब मैं ईसीजी इंटरप्रिटेशन बताऊंगी तब मैं डिटेल में आपको बताऊंगी कि किस तरीके से इसका पूरा फ्लो हो रहा है, कैसे डीपोलराइजेशन हो रहा है, कैसे positive charge negative charge movement कर रहे हैं, ये डिटेल में हम पढ़ेंगे। यहाँ पे केवल आप डायरेक्शन जान लीजिए। तो सबसे पहले क्या हुआ, एसए नोड के पास तो क्या है, ऑटोमेटिसिटी है, सेल्फ जनरेट करता है स्टिमुलेशन को। तो एसए नोड सबसे पहले फायर करेगा और जैसे ही एसए नोड फायर करता है तो एक्शन पोटेंशियल आप, आपका राइट एट्रियम में डिस्ट्रीब्यूट होता है प्लस लेफ्ट एट्रियम में। ये लेफ्ट एट्रियम में इसीलिए इजीली चला जाता है क्योंकि जो आपका पार्टीशन फोर चैम्बर है, first chamber, second chamber, third and fourth, तो इन दोनों के बीच का, यहाँ का नहीं, मैं केवल यहाँ की बात कर रही हूँ, इन दोनों के बीच में यदि आप पार्टीशन की बात करें तो योटा जाता है, मतलब ऐसी कोई लेयर नहीं है, फाइब्रस लेयर नहीं है, तो यहाँ पर इजीली एक्शन पोटेंशियल मूव कर जाता है। तो ऐसे नोड फायर करता है एक्शन पोटेंशियल आपके एट्रियल में भी, राइट साइड भी एंड लेफ्ट साइड भी। लेकिन आपका जो ये वाला चैम्बर होता है एट्रियम एंड सेकंड आपका वेंट्रिकल राइट हैंड साइड का, यहाँ पर एक लेयर होती है जो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू की बनी हुई होती है। अब ये लेयर जो है इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है कि एक्शन पोटेंशियल बाहर जा ही नहीं पाता। मतलब जब राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल तक जाना है तो वो जाता है फिर एसए नोड के थ्रू, क्योंकि यहाँ पर एक छोटी सी ओपनिंग, ओपनिंग ही कह सकते हैं, ये एक छोटा सा टिश्यू एरिया है, एसए नोड है यहाँ पे, और ये एसए नोड के थ्रू ही जितना भी पोटेंशियल है वो अब जाएगा आपके वेंट्रिकल में। और सबसे पहले थर्ड नंबर पे वेंट्रिकल में ये कहाँ पे आएगा, बंडल ऑफ हिज में। और बंडल ऑफ हिज की ये ब्रांचेस आपको दिख रही हैं, ये राइट हैंड साइड की है, ये लेफ्ट हैंड साइड की है, तो ये राइट हैंड साइड में जाएगा एंड लेफ्ट हैंड साइड में जाएगा। और फिर बाद में ये पुरकिंजे फाइबर होते हैं, तो पुरकिंजे फाइबर से होते हुए पूरा वेंट्रिकल हिस्से में एक्शन पोटेंशियल आपका माइग्रेट करेगा और कॉन्ट्रेक्शन की प्रोसेस होगी।
और यहाँ पर ये जो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू की लेयर होती है इसीलिए होती है क्योंकि जो आपका ब्लड है वो कैसा है, बेसिकली लिक्विड इन नेचर है। तो अगर आप एक चैम्बर से दूसरे चैम्बर में उसको मिक्स नहीं होने देना चाहते या फिर वो दूसरे चैम्बर में केवल तभी आए जब आप चाहते हैं, तो आपको एक ऐसा कनेक्शन बनाना होगा कि कुछ भी लीक ना करे। तो उस चक्कर में क्या हुआ कि आपका एक्शन पोटेंशियल भी लीक नहीं या एक्शन पोटेंशियल भी माइग्रेट नहीं कर पा रहा था। तो फिर यहाँ पर एक और एक सिस्टम है that is called AB node, और एबी नोड का बस यही काम है कि जो एसए नोड से एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ है आपका एट्रियम रीजन में, वहां से वेंट्री वेंट्रिकल तक जाएगा एवी नोड के थ्रू, और पहले ही आएगा बंडल ब्रांचेस में। तो टू टाइप की ब्रांचेस हैं, right hand side and left hand side, और डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है वेंट्रिकल में, और वेंट्रिकल का कॉन्ट्रेक्शन होता है। यहाँ पर वेंट्रिकल का, यहाँ पे ऊपर के हिस्से में जब एसए नोड के थ्रू आएगा तो एट्रियम का कॉन्ट्रेक्शन होगा, और एवी नोड के थ्रू बंडल ऑफ हिस के थ्रू जब वेंट्रिकल में जाएगा तो वेंट्रिकल का कॉन्ट्रेक्शन होगा। तो ये माइग्रेशन, ये तो मैंने बस आपको ऊपर ऊपर बता दिया है कि ऐसे होता है, लेकिन इसकी भी एक मैकेनिज्म होती है, कैसे पॉजिटिव चार्ज माइग्रेट कर रहा है, कैसे negative charge. Positive charge meaning मैं बात कर रही हूँ डिपोलराइजेशन की, क्योंकि डिपोलराइजेशन के केसेस में क्या होता है, जो आपकी नेगेटिव चार्ज मेम्ब्रेन थी अब वो पॉजिटिव की तरफ जाने लगी है। तो बेसिकली अभी जब हम इसका फर्दर पढ़ेंगे तो हम पॉजिटिव चार्ज से डिनोट करते हैं डिपोलराइजेशन को, रिपोलराइजेशन को मेंटेन करते हैं नेगेटिव चार्ज से। तो आज हमने क्या क्या पढ़ा, पहला तो हमने एक्शन पोटेंशियल पढ़ा है मायोकार्डियल सेल्स में, सेकंड हमने एक्शन पोटेंशियल पढ़ा है नोडल सेल्स में, और ये बेसिकली पाथवे है कि किस तरीके से एक्शन पोटेंशियल जो है वो कार्डियक सिस्टम में माइग्रेट करता है। तो आपको करना क्या है कि ये दोनों चीज़ें आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है, क्योंकि ये जब दोनों चीज़ें आपको याद होंगी फिर मैं आपको पढ़ाऊंगी ईसीजी का प्रिंसिपल, और ईसीजी के प्रिंसिपल के बाद ईसीजी का प्रिंसिपल प्लस ये कार्डियक एक्शन पोटेंशियल साथ में अप्लाई होंगे आपकी ईसीजी इंटरप्रिटेशन पे, तो तभी आपको समझ में आएगा। अब हम क्या करते हैं, पहले हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। अब कुछ कार्डियक एक्शन पोटेंशियल से क्वेश्चंस आए हैं। अब ये पहले जो क्वेश्चन है 2012 का है, जरा इसको सॉल्व करो। आपको करना क्या है कि वीडियो को दो मिनट के लिए पॉज करना और खुद से इसको करने की कोशिश करो, नहीं होगा तो फिर मैं तो करवा ही रही हूँ। तो देखो जो आपका क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, which one of the following changes will occur in cell membrane of nodal cells. Nodal cells में एक्शन पोटेंशियल की बात हो रही है of the heart which result in an increased heart rate due to stimulation of sympathetic nerves.
तो ये बेसिकली क्या है ना कि थोड़ा सा एक रहता है ना बड़ा चढ़ा के बात को कह देना, बिल्कुल वैसा है। बेसिक इसका काम क्या है कि ये कहीं ना कहीं एक्शन पोटेंशियल ही जनरेट कर रहा है जो हार्ट रेट को इंक्रीज कर रहा है। लेकिन उन्होंने क्या कहा कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, आप सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को थोड़ा रिवाइज कर लो, क्या था जो सिंपैथेटिक के टाइम एक्टिवेट होने वाला है। तो सिंपैथी की ज़रूरत आपको कब है? जब आपकी हार्ट रेट इंक्रीज हो, जब फाइट फ्लाइट जैसी सिचुएशन हो। तो बिल्कुल वैसा सा ही है कि ऑब्वियस है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट रहेगा तो हार्ट रेट इंक्रीज हुई। जैसे ही आपकी हार्ट रेट अब इंक्रीज हो रही है तो उस सिचुएशन में होगा क्या कि आपका जो मेम्ब्रेन में एक्शन पोटेंशियल है वो किस तरीके का होगा, यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया नोडल सेल्स में। ये हमेशा याद रखें कि मायोकार्डियल सेल्स का पूछा जा रहा है या नोडल सेल्स का पूछा जा रहा है। तो नोडल सेल्स, तो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि नोडल सेल्स में एक्शन पोटेंशियल मतलब कि डिपोलराइजेशन की यहाँ पे बात कही जा रही है। स्टिमुलेशन तो तभी होगा जब डिपोलराइजेशन होगा। किस वजह से हो रहा था? वो होता था हमेशा voltage gated calcium ion channels activation के थ्रू, मतलब कैल्शियम के इनवर्ड मूवमेंट के थ्रू हो रहा था। अब इसका ऑप्शन पढ़ लेते हैं जरा। The opening of sodium ion channel is facilitated. सच में सोडियम की तो बात ही नहीं हो रही, सोडियम की बात होगी जब न्यूरॉन एक्शन पोटेंशियल होगा, जब आपकी मायोकार्डियल सेल्स में एक्शन पोटेंशियल होगा। लेकिन जब भी आप नोडल सेल्स की बात करेंगे तो सोडियम की बात ही नहीं होगी डिपोलराइजेशन के केस में। सोडियम का माइन्यूट सा अमाउंट एफ चैनल के थ्रू इनवर्ड आता है, लेकिन वो थ्रेशोल्ड तक ले जाने के लिए होता है, दैट्स इट। और उसके साथ भी आपके कैल्शियम का ही इनवर्ड होता है टी टाइप चैनल से। सेकेंड है आपका potassium conductance is increases. Potassium potassium conductance यदि इंक्रीज होता तो हार्ट बीट स्टिमुलेट थोड़ी ना होती, हार्ट बीट इनहिबिट होती, क्योंकि वो रिपोलराइजेशन की स्टेज बनती। थर्ड क्या है, the opening of L type calcium channel are facilitated. ये आपका आंसर एकदम सही है, क्योंकि डीपोलराइजेशन होगा मीनिंग हार्ट बीट स्टिमुलेट होगी और उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे आपके voltage gated L type calcium ion channel, that is called long lasting calcium ion channels. इन्हीं के थ्रू कैल्शियम का इनवर्ड मूवमेंट होगा, मेम्ब्रेन में डिपोलराइजेशन होगा, हार्ट बीट इंक्रीज होगी। एंड जो लास्ट है वो है एच टाइप चैनल्स। तो एच टाइप चैनल्स जो है वो यहाँ एक्शन पोटेंशियल में नहीं काम आते, वो बेसिकली ग्वानी साइक्लेज कुछ है एक ऐसा पाथवे, मुझे अभी याद नहीं है, तो उसमें ये जो है काम करते हैं। तो इसका आंसर सी है और ये इसका एक्सप्लेनेशन है जो आपको पढ़ने के लिए है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जरा इसको सॉल्व कर लो।
नेक्स्ट है which one of the following is not involve in the pacemaker action potential. मतलब वही नोडल सेल्स एक्शन पोटेंशियल की बात आ गई है, तो कौन से नहीं होते हैं? तीन टाइप के चैनल्स तो होते ही, आपको पता है, T type transient calcium channel भी होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग भी होते हैं, एफ टाइप चैनल होते हैं, केवल एच टाइप चैनल्स नहीं होते। तो ये जो एफ टाइप चैनल्स होते हैं जो अभी मैं आपको बता रही थी वो क्या है, cyclic nucleotide gated ion channels होते हैं जो हाइपर पोलराइजेशन एक्टिवेटेड होते हैं, ठीक है। तो होता क्या है कि केवल तीन टाइप के चैनल्स हैं, आपको ये पता था और ये तो आपको याद ही था, मैंने कितनी बार आपको रिवाइज्ड कराया है। तो इसका जो आंसर है वो होगा फर्स्ट, क्योंकि इसमें पूछा गया है नॉट इन्वॉल्व्ड। फिर आप ये देख लीजिए थर्ड, अच्छा इसका आंसर ही दिख गया, चलो कोई बात नहीं। ये देखो, इसको ज़रा सॉल्व करने की कोशिश करो। ये क्या कहा गया है कि action potential recorded from different part of mammalian heart. Different part of mammalian heart meaning की ये बात कर रहे हैं मायोकार्डियल एक्शन पोटेंशियल के बारे में। तो जो मायोकार्डियल एक्शन पोटेंशियल थी उसमें बन रही थी प्लेटो फेज। जब प्लेटो फेज बन रही थी तो ये आपका ऑप्शन ऑलरेडी एलिमिनेट हो जाता है। और ये भी अगर आपको थोड़ा भी ग्राफ याद है, यदि आपको थोड़ा भी मायोकार्डियल एक्शन पोटेंशियल का ग्राफ याद है तो ये भी। अब आपको कंफ्यूजन कहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है या इस ग्राफ में कंफ्यूजन हो सकता है। तो देखो पहले हम फर्स्ट ग्राफ को समझते हैं। फर्स्ट ग्राफ क्या कह रहा है कि ये माइनस नाइन्टी आपका यहाँ पे होगा, ये होगा आपका माइनस नाइन्टी, लेकिन ये जो ग्राफ है यहाँ पे है, मतलब ये माइनस कहीं ना कहीं एट्टी के थोड़े से नीचे, मतलब ये 88 कुछ ऐसे, क्योंकि इन ग्राफ में आपको यही देखना रहता है, यहाँ पे और कुछ दिया नहीं है, केवल यहाँ पे मेम्ब्रेन पोटेंशियल है। तो आपको यही देखना है कि जो ग्राफ है उसका मेम्ब्रेन पोटेंशियल या फिर उसका जो पॉइंट है वो कहाँ से शुरू हुआ है। तो कायदे से इसको होना चाहिए था माइनस नाइन्टी से शुरू, लेकिन ये बता रहा है माइनस एट्टी से शुरू हो रहा है, थोड़ा सा उसके नीचे हो रहा है। तो अगर माइनस एट्टी से या फिर एट्टी एट से या फिर कुछ ऐसे शुरू हो रहा है तो ये तो मतलब आपका कोई मतलब का ही नहीं। अगर ये माइनस नाइन्टी से शुरू होता तो आप इसको कहते कि हाँ आपकी मेम्ब्रेन से जो है डिपोलराइजेशन हो रहा है, प्लेटू फेज का फॉर्मेशन हो रहा है, फर्स्ट थिंग। सेकंड, आप देखिए ये जो ग्राफ है ये कुछ ऐसा बना है, ऐसे बना, फिर ये ऐसे गया, फिर ये ऐसे गया, फिर प्लेटू फेज आई। ये वाला मैं इस पोर्शन को बताने की कोशिश कर रही हूँ। इसका मतलब क्या है, ये डिपोलराइजेशन हुआ, फिर ये कह दिया इनने कि रिपोलराइजेशन हुआ, फिर अगेन थोड़ा सा डिपोलराइजेशन हुआ, फिर प्लेटू फेज बनी। ऐसा हुआ है क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। और प्लेटू फेज जो है ना वो एकदम स्टेबलाइज फेज नहीं होती है, वो हल्की सी इस डायरेक्शन में होती है, मतलब स्टेबलाइजेशन चल रहा होता है, at the same time voltage gated potassium ion channels के एक्टिवेशन की वजह से भी वो हल्का सा हाइपर पोलराइजेशन स्टेज में होता है।
शिफ्ट। तो ये वाला जो ग्राफ है ये एकदम ही गलत था, लेकिन वहीं पर अगर आप सी में आए तो देखो कितना प्रोमिनेंटली है। यहाँ पर है आपका माइनस नाइन्टी, जब ये आपका माइनस नाइन्टी है तो माइनस नाइन्टी से ही जो आपकी एक्विलिब्रियम, नियर एक्विलिब्रियम स्टेज थी वहां से आपकी मेम्ब्रेन को माना जाता है। तो माइनस नाइन्टी से सीधा स्ट्रेट हो गया आपका डिपोलराइजेशन, और डिपोलराइजेशन के बाद सीधा इनने ये बताया है कि रिपोलराइजेशन होना शुरू हुआ और आपकी ये प्लेटो फेज जो है उसका फॉर्मेशन भी हो गया, है ना। यहाँ पे कुछ इस तरीके की स्टेज नहीं है, डिपोलराइजेशन फिर हल्का सा रिपोलराइजेशन फिर प्लेटो फेज फिर अगेन रिपोलराइजेशन, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ पे सिंपल जो हमारा फिनोमिना है, रेस्टिंग स्टेज, डिपोलराइजेशन, रिपोलराइजेशन होना बिल्कुल थोड़ा सा शुरू हुआ, प्लेटो फेज आ गई, प्लेटो फेज भी आपका जैसा ग्राफिकल है वैसा ही। अगर आप प्रीवियस स्लाइड में जाके जहां मैंने ग्राफ बनाया है बिल्कुल एग्जैक्ट वही है। तो देखो अगर आप कोई भी चीज़ पढ़ रहे हो, एनिमल फिजियोलॉजी जो भी आप यूनिट्स को टारगेट कर रहे हो, तो आपको सारी चीज़ें एकदम क्लियर याद होनी चाहिए, क्योंकि कई बार CSIR क्या करता है, पता चले ये ग्राफ दे देगा, सिमिलर ग्राफ दे देगा, बस यहाँ पे जो आपने ये मेम्ब्रेन पोटेंशियल एम भी लिखा है वहां परमिएबिलिटी मिलीमोल पर लीटर लिख दे, तो हम तो कंफ्यूज ही हो जाएंगे कि ग्राफ एकदम सेम है, अब डिफरेंस कहाँ है। तो आपको सब याद रखना है, आपको एक्स एक्सिस भी याद रखने हैं, आपको वाई एक्सिस भी याद रखने हैं कि सही दिए हैं कि नहीं दिए हैं। फिर आपको ग्राफ भी एकदम सही याद होना चाहिए कि अच्छा हाँ ये क्या डिनोट कर रहा है, आगे क्या डिनोट कर रहा है, तो सारी चीज़ें आपको जो है क्लियर पता होनी चाहिए। अब ये जो फोर्थ क्वेश्चन है इसको ज़रा सॉल्व करो, इसमें आपको करेक्ट आंसर चूज करना है। पढ़ लेते हैं, 2017 का है। हाँ, क्वेश्चन क्या है, the pacemaker cell of SA node are inhibited by the stimulation of vagus nerve. बस इतनी ही बात हो गई और मैकेनिज्म पूछ लिए द इनिबिशन, ठीक है। अब इनिबिशन की बात हो रही है, ऐसे नोड में इनिबिशन मतलब नोडल एक्शन पोटेंशियल की ही बात हो रही है, लेकिन इनिबिशन की बात हो रही है। इनिबिशन कब होगा? इनिबिशन तब होना शुरू होता है जब हाइपरपोलराइजेशन या फिर रिपोलराइजेशन, बेसिकली रिपोलराइजेशन, उसके बाद हाइपरपोलराइजेशन की बात होती है। तो जब आपका रिपोलराइजेशन स्टेज आने लगेगा, जब आपके voltage gated calcium ion channels जो हैं एक्टिवेट होने लगेंगे, तब जाके आपका इनिबिशन होगा एसए नोड का। तो होता क्या है, अगर आपको ये वेगस नर्व की कहानी नहीं भी पता है, जाने दो, हमें नहीं याद है कि वेगस नर्व का कैसे स्टिमुलेशन करा, कैसे क्या, कुछ नहीं। अगर आपको केवल इतना ही पता था कि नोडल सेल्स में जब अपन एक्शन पोटेंशियल या किसी सेल्स में एक्शन पोटेंशियल पढ़ते हैं और जब इनिबिशन की बात हो रही है मतलब कि रिपोलराइजेशन की बात हो रही है, उतनी में आपका ये जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो जाने वाला था। क्योंकि पहला क्या है, द एसिटाइल कोलिन रेगुलेट के ion channels are activated. ठीक है, तो पहला ऑप्शन सही है, क्योंकि अगर आपको ये भी नहीं पता है, ये भी चलो छोड़ दो कि हमें नहीं पता कि कैल्शियम आयन रेगुलेट कर, सॉरी एसिटाइल कोलिन जो है वो रेगुलेट करता है या नहीं करता है, हमें बस इतना पता है कि अगर रिपोलराइजेशन के टाइम पे voltage gated calcium ion channel activate होते हैं और जो आपका पोटेशियम है, पोटेशियम का जो है आउटवर्ड फ्लो होता है बाहर की तरफ, तो उतने में भी ये आंसर सही है, क्योंकि जैसे ही पोटेशियम की परमिएबिलिटी बढ़ेगी, voltage gated potassium ion channels बनेंगे, तो आपका इनिबिशन होगा और ये वाला स्टेटमेंट आपका सही है। फिर बी जो है, the outward flow of the potassium causes hyperpolarization. Hyperpolarization की ही हम बात कर रहे हैं, इनिबिशन है मीनिंग हाइपरपोलराइजेशन है, अगर स्टिमुलेशन होता तो डिपोलराइजेशन की बात होती, तो ये भी आपका सही है। थर्ड क्या है, the inward funny current of pacemaker is increased. ठीक है, अगर इनवर्ड, पहली चीज तो ये है कि जो फनी करंट है या फनी चैनल के थ्रू आपके सोडियम का इनवर्ड मूवमेंट हो रहा था, जब अगर आपका सोडियम का इनवर्ड मूवमेंट अगर आप बढ़ा देंगे तो डिपोलराइजेशन होगा, क्योंकि सोडियम और कैल्शियम आपके डिपोलराइजेशन के लिए है, तो वहां पे क्या होगा, स्टिमुलेशन बढ़ेगा, स्टिमुलेशन कम थोड़ी ना होगा। तो ये आंसर आपका एकदम गलत है। फिर लास्ट क्या है, increase intracellular cAMP induced by the activation of M two receptor slow the opening of calcium ion channel. अब यदि आपको कुछ नहीं पता, सीएमपी भी नहीं पता हमें, एम टू रिसेप्टर भी नहीं पता, कुछ नहीं पता, लेकिन लास्ट में क्या कहा है, slow the opening of calcium ion channel. अगर अगेन आप चाहे स्लो ओपनिंग करें या कोई भी ओपनिंग करें, भाई अगर आपने ओपनिंग कर दी कैल्शियम आयन चैनल्स की तो अगेन क्या होगा, भले डीपोलराइजेशन नहीं होगा लेकिन रिपोलराइजेशन की सिचुएशन भी तो नहीं अचीव हो पाएगी, क्योंकि रिपोलराइजेशन की सिचुएशन तब अचीव होती है जब आपके वोल्टेज गेटेड चाहे सोडियम आयन चैनल्स हो in terms of myocardial cells या न्यूरॉन सेल्स, वो पूरे तरीके से इनएक्टिवेट हो जाए, और नोडल सेल्स में जब आपके voltage gated calcium ion channels या long lasting calcium ion channel जब तक पूरे तरीके से इनएक्टिवेट नहीं हो जाते, क्लोज नहीं हो जाते, तब तक आपकी हाइपरपोलराइजेशन या रिपोलराइजेशन की जो सिचुएशन है वो नहीं आती है। तो यहाँ पर इनिबिशन की बात हो रही है, और अगर आपको केवल इतना ही पता था कि इनिबिशन जो है वो हाइपरपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन की वजह से होता है और वो कैल्शियम आयन की परमिबिलिटीज, पोटेशियम आयन की परमिबिलिटीज की वजह से होता है, तो उतने में ही आप इस आंसर्स को सॉल्व कर लेते। तो आपका ए एंड बी मतलब कि सी जो ऑप्शन है वो एकदम करेक्ट है। तो ये सी आंसर है और ये इसका एक्सप्लेनेशन है। चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। ये जो है ट्वेंटी ट्वेंटी का है, ठीक है। हम्म।
इसमें जो है हमें करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है और ऑप्शन ये है वन टू थ्री एंड फोर, ये वाला, ठीक। तो अब हम पढ़ लेते हैं। ये आपको एक ग्राफ दिया है जो बेसिकली काय का है, एसए नोड का है। तो एसए नोड में ये ग्राफ जो है आपको दे दिया है। अब बाद में आपको ये ऑप्शन दिए हैं कि ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है, डी क्या है, ये जो आपके ग्राफ में है और हमें वो ही डिनोट करने हैं। तो देखो मैंने एक ये वाला ग्राफ भी यहाँ पे लगा के रखा है, ये बेसिकली आपकी उसी के लिए था, मेम्ब्रेन पोटेंशियल के लिए, ठीक है। तो ये ग्राफ बिल्कुल वैसा सा है, बस डिज़ाइन अलग तरीके से किया है, लेकिन अगर आप जैसे ही इसके ऑप्शंस पढ़ेंगे, स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि funny channel are activated at B, मतलब ये जो स्टेज है यहाँ पर आपके फनी चैनल एक्टिवेट है, एकदम सही बात है। ये आपका मेम्ब्रेन पोटेंशियल है और मेम्ब्रेन पोटेंशियल, थ्रेशोल्ड पोटेंशियल इसका कितना था, ये था माइनस फोर्टी, और रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल आप मान के चलो सेवेंटी पढ़ लो या फिर नाइन्टी पढ़ो, ठीक है। तो क्या मैंने आपको बताया था, जब आपकी मेम्ब्रेन रेस्टिंग स्टेज में थी और उसको थ्रेशोल्ड तक अचीव करना था, मतलब माइनस फोर्टी तक जाना था, तो टू टाइप्स के चैनल एक्टिवेट हो रहे थे। एक तो एक्टिवेशन था एफ टाइप फनी चैनल का, जो कहीं ना कहीं इनवर्ड मूवमेंट कर रहा था माइन्यूट से सोडियम का, एंड सेकंड था आपका transient T type of channels जो आपके इनवर्ड मूवमेंट कर रहे थे। जब ये दोनों इनवर्ड मूवमेंट होगा, सोडियम का भी प्लस में आपके कैल्शियम का भी, तब जाके ये अपनी थ्रेशोल्ड को अचीव करता था, मतलब माइनस माइनस फोर्टी पे जाएगा। एंड माइनस फोर्टी के बाद जैसे ये थ्रेशोल्ड को अचीव करेगा तो voltage gated calcium ion channel activate होंगे एंड डिपोलराइजेशन होगा। तो बी आपका बिल्कुल इन्होंने सही कहा, क्योंकि देखो थ्रेशोल्ड के नीचे की बात है, तो थ्रेशोल्ड के नीचे की बात है मतलब ये चाहे बी हो या सी हो, ये बी जो है आपका सबसे पहले एक्टिवेट, मतलब सबसे नीचे के थ्रेशोल्ड की बात है, तो उस समय कौन से एक्टिवेट होंगे, एफ चैनल। अब नेक्स्ट पढ़ लो, the outward flow of the calcium occur at A, मतलब ए में, तो ए में मतलब आउटवर्ड फ्लो की बात कर रहे हैं, जब आपका ये पोटेशियम मेम्ब्रेन के बाहर जाने लगता था तो क्या बन रहा था, हाइपरपोलराइजेशन हो रहा था। हाइपरपोलराइजेशन हो रहा था कि नहीं हो रहा था? और हाइपरपोलराइजेशन क्या है, बिल्कुल यही सिचुएशन है। तो ये ग्राफ उनने यहाँ दे दिया है कि जैसे ही आपका ये यहाँ मूवमेंट हुआ तो ये बन गया आपका क्या, हाइपरपोलराइजेशन, मतलब यहाँ पर के का जो है वो आउटफ्लो मूवमेंट हो रहा है, के बाहर की तरफ जा रहा है, तो बी भी एकदम सही है। सी क्या है, कि T calcium ion channel are closed at C. Close मतलब बंद कर दिए गए हैं, तो ये तो गलत बात है, क्योंकि आप इस स्टेज में ही पढ़ो, जब तक ये थ्रेशोल्ड पे नहीं पहुंचेगा, जब तक ये माइनस फोर्टी पे नहीं पहुंचेगा, तब तक ये आपकी एंट्री होगी। और काई के थ्रू होगी? ट्रांजिएंट कैल्शियम आयन चैनल्स के थ्रू इसकी एंट्री हो रही थी। तो यहाँ पर अगर ये लिख देते ओपन तो ये स्टेटमेंट भी सही हो जाता, लेकिन इन्होंने लिखा कि क्लोज होगा, तो अभी तो थ्रेशोल्ड पे भाई पहुंचा ही नहीं था, नीचे ही है, तो कैसे क्लोज होगा, इसको ओपन होना चाहिए था। तो ये स्टेटमेंट भी आपका हो गया रॉन्ग। डी क्या है? Fast sodium channel are opened at D. क्या मतलब है? एक तो आप पहले ही हमसे कह रहे हैं कि हम ऐसे नोड एक्शन पोटेंशियल की बात कर रहे हैं, हम नोडल एक्शन पोटेंशियल की बात कर रहे हैं, और आपने सोडियम की बात कर दी, तो सोडियम की तो बात ही नहीं होगी। अगर नोडल एक्शन पोटेंशियल है तो सोडियम जो है वो एफ चैनल के थ्रू ही एक्टिवेट होगा, लेकिन अगर आप फास्ट सोडियम चैनल जैसी तो कोई सिचुएशन ही नहीं होती, तो ये स्टेटमेंट वैसे भी गलत हो गया। फिर आपका है the upward phase at D is largely due to the inward movement. Largely कहाँ से लार्जली, कैसे, मतलब सोडियम, सोडियम का कैसे होगा इनवर्ड मूवमेंट, जब पहले ही कहा है कि जो नोडल सेल्स हैं वहां पर सोडियम का कोई इनवर्ड मूवमेंट नहीं होता, केवल यहाँ पे थोड़ा सा इनवर्ड मूवमेंट होगा, वो भी थ्रेशोल्ड के नीचे। जब डीपोलराइजेशन की बात होगी तो voltage gated calcium ion channels ही जो है वो आपके एक्टिवेट होंगे। तो देखो ये ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी का क्वेश्चन है, लेकिन कितना सिंपल सा क्वेश्चन था, और इसमें क्या वाकई में कोई बहुत बड़ा कंसेप्ट लगा? इसमें एक सिंपल है कि अगर आपको नोडल एक्शन पोटेंशियल पता है, अगर आपको सबकी सिचुएशन पता है, अच्छा ए ये बी ऐसा सी ऐसा डी ऐसा, यहाँ से डिपोलराइजेशन में ये एक्टिवेशन, रिपोलराइजेशन में ये आयंस का एक्टिवेशन, तो आपने कर लिया। तो ऑप्शन कौन कौन से हमारे सही थे? ए एंड बी है ना, तो ए और बी मतलब ये वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। तो बस यही था, और ए और बी ही हमें शुरू में मिल गए थे, तो ये आंसर तो वैसे भी सही हो गया। और फिर ये इसका एक्सप्लेनेशन है आपको पढ़ने के लिए, ये वाला नोट डाउन कर लेना। तो नेक्स्ट जो है ये आपका सिक्स्थ नंबर का क्वेश्चन है, ठीक, ऑल करेक्ट इसमें पूछा गया। ऑप्शन जो है इसके नेक्स्ट पेज पे है, वो मैं अभी आपको दिखा दे रही हूँ। ये जो सिक्स्थ क्वेश्चन है ये बेसिकली Cardiac Action Potential का नहीं है, ये बस मैं आपको बता दे रही हूँ। ये है आपका न्यूरॉन एक्शन पोटेंशियल का। ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के यहाँ पे रखा है, उस वाले सेशन में मैंने इसको सॉल्व नहीं कराया था, क्योंकि आज आपका बुद्धि परीक्षण है। इसका मतलब ये है कि मैं देखना चाह रही हूँ या आप खुद से ही इस चीज़ को यूटिलाइज करें कि आपने एक्शन पोटेंशियल पढ़ लिया है न्यूरॉन सेल्स का, और ये ईयर 2022 का ही क्वेश्चन है, अभी का ही, ठीक है।
तो आप इसको कितना सॉल्व कर पा रहे हैं? अगर आप इसको सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपने एक्शन पोटेंशियल अच्छे से नहीं पढ़ा है। मैं प्रीवियस लेक्चर की बात कर रही हूँ। अगर आपने अच्छे से नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ आप एक बार उसको जाके अच्छे से पढ़ लें, क्योंकि ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था, फोर मार्क्स का क्वेश्चन है। अगर आप इसको सॉल्व कर ले रहे हैं बहुत अच्छी बात है, फिर खुश हो जाइए कि आपकी प्रिपरेशन एकदम सही डायरेक्शन में जा रही है। लेकिन अगर सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं तो ये फिर आपके लिए प्रॉब्लमेटिक है कि आपको अभी भी एक्शन पोटेंशियल समझ में नहीं आया है। तो सॉल्व करते हैं, क्या है? A potential differences of about 70 millivolt between inside and outside the axonal cells resting condition may be recorded by the suitable electrode amplifier. The physiochemical and biological basis of the origin of the resting membrane potential are suggested below. कुछ है नहीं, बस कहानी लिख दी है ऊपर। बात क्या कर रहे हैं, केवल रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल की, कि यहाँ पर कुछ कंक्लूजन दिए गए हैं आपको, फाइव टू सिक्स कंक्लूजन, जिसमें वो बता रहे हैं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल के बारे में। तो अगर आपको अब रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल ही अच्छे से पता है तो आप इसको सॉल्व कर लेंगे। पहला क्या है कि resting membrane potential is close to equilibrium potential of sodium ion. सच में ऐसा हो रहा था क्या? जब डीपोलराइजेशन की स्टेज आ रही थी तब आपका जो सोडियम है उसको एक्विलिब्रियम की वो कंडीशन पे पहुंच रहा था, लेकिन रेस्टिंग मेम्ब्रेन स्टेज में एक्विलिब्रियम पोटेंशियल नहीं होता। जब वो माइनस नाइन्टी पे जाता है तब वो पोटेशियम की सिचुएशन बनती है, सोडियम की तो दूर दूर तक नहीं बनती। रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल और जो सोडियम है वो मतलब ऐसा सा है कि अपोजिट पोल पे, क्योंकि रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल और डीपोलराइजेशन जब होगा तब जाके सोडियम एक्विलिब्रियम की सिचुएशन में आता है। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका एकदम गलत है। बी क्या है? There must be an unequal distribution of diffusible ion across the axonal membrane of resting membrane potential. ये स्टेटमेंट आपका एकदम सही है, क्योंकि इसमें क्या पूछ रहे हैं, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन मस्ट भी होना ही चाहिए। बिल्कुल सही कहा, क्योंकि आपका इस तरफ क्या था, पोटेशियम आयन था, और यहाँ पे क्या है, सोडियम आयन है। और जब रेस्टिंग स्टेज में थी तो आउटसाइड सोडियम था, इनसाइड क्या था, पोटेशियम था। और जब एक्शन पोटेंशियल होगा तब जाके इनका जो है डिफ्यूजन होता है। तो अभी यहाँ पर इसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, और अगर आप सोडियम के कॉन्सेंट्रेशन की बात करें तो आउटसाइड ज्यादा है और इनसाइड कम है, तो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। वैसे ही पोटेशियम की अगर बात करें तो इनसाइड रेस्टिंग स्टेज में ज्यादा है और आउटसाइड जो है वो बहुत कम है, तो ये क्या हुआ, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। जब ये अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसी वजह से आपकी मेम्ब्रेन रेस्टिंग में होगी और फर्दर एक्शन पोटेंशियल होगा। अगर ये इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो मतलब एक्शन पोटेंशियल आपका चल रहा है। तो ये बिल्कुल सही बात है कि आपकी मेम्ब्रेन जब कुछ ऐसी स्टेज में रहेगी, रेस्टिंग स्टेज में रहेगी, तब ही आपका ग्रेडियंट डेवलप होगा, मतलब एक्शन पोटेंशियल होगा। तो जब भी आप बात करें तो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब यहाँ पर जैसे इस पे देखिए पोटेशियम का अगर डिस्ट्रीब्यूशन करें तो इनसाइड ज्यादा है, आउटसाइड कम है, तो मतलब अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। इक्वल कब होगा? जब जितना इनसाइड है उतना ही आउटसाइड होगा, तो वो कब होता है? जब एक्शन पोटेंशियल की स्टेज इनिशिएट हो जाती है। तो ये स्टेटमेंट एकदम सही है। सी क्या है? The axonal membrane must be permeable to one or more species of the ion for resting membrane potential. ये भी बात सही है, क्योंकि रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल की जब भी आप बात करेंगे तो यहाँ पर टू टाइप्स के आयन है, एक तो आपके पोटेशियम है, सॉरी कैल्शियम है, आ, नहीं पोटेशियम ही है और सोडियम है, तो ये टू आयंस है, मोर देन टू आयंस, तो मोर देन टू आयंस के लिए भी परमिएबल होती है, लेकिन टू आयंस तो है ही, तो उसकी परमिएबिलिटी होनी ही चाहिए रेस्टिंग मेम्ब्रेन स्टेज में। डी क्या है? The concentration gradient of sodium and potassium ion across the axonal membrane required for the resting membrane potential is depend on the activity of sodium potassium ATPase, मतलब सोडियम पोटेशियम पंप की बात कर रहे हैं। तो ये भी उनने सही बात कही कि जैसे ही आपकी रेस्टिंग मेम्ब्रेन में आती है, जैसे रेस्टिंग मेम्ब्रेन हुआ फिर आपका एक्शन पोटेंशियल पे चला गया, तो एक्शन पोटेंशियल में क्या हुआ, ये फ्लिप हो जाते हैं, इनवर्ड मूवमेंट आपका सोडियम का हो गया, आउटवर्ड मूवमेंट आपका पोटेशियम का हो गया, लेकिन फिर से इसको नेचुरल स्टेज में लेके आने के लिए, दोबारा एक्शन पोटेंशियल को रेडी करने के लिए, रेस्टिंग स्टेज में लेके आने के लिए आपके सोडियम पोटेशियम एटीपीएज ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो डी भी सही है। ई क्या है? The impermeable protein in the axoplasm do not affect the distribution of this, uh, diffusible ion. ये एकदम गलत बात कही, क्योंकि मेरा जो एक्शन पोटेंशियल का फर्स्ट लेक्चर था, एक ही तो लेक्चर है, उस लेक्चर की जो पहली स्लाइड थी मैंने उसमें एक बात मेंशन करी थी कि आपकी जो मेम्ब्रेन है ये के प्लस आयन है, लेकिन ये इनसाइड नेगेटिव चार्ज्ड मानी जाती है। ये नेगेटिव चार्ज किसकी वजह से मानी जाती थी? क्योंकि जो आपका साइटोप्लाज्म था, जो आपका एक्सोप्लाज्म था, वहां पर नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोटीन ज्यादा थे, जो आपके मेम्ब्रेन के नेचर को नेगेटिवली चार्ज्ड बना देते थे। तो अगर वो नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोटीन थे और उन्होंने इसको नेगेटिवली चार्ज्ड बनाया, तभी तो ये पोटेशियम का आउटवर्ड मूवमेंट हो रहा है, क्योंकि एक्शन पोटेंशियल में भी या पोटेंशियल में मैंने आपको बताया था कि अपोजिट चार्जेस जो है वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। तो यहाँ का एनवायरनमेंट नेगेटिव है और यहाँ का एनवायरनमेंट है पॉजिटिव। इसको समझने की कोशिश करो। तो सोडियम तो पॉजिटिव चार्ज है, तो चलो भाई ठीक है, सोडियम पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट हो गए, लेकिन पोटेशियम तो पॉजिटिव चार्ज है, तो अब ये क्यों आउटसाइड तो पॉजिटिव इन्वायरमेंट है, तो अब ये वहां क्यों अट्रैक्ट हो रहे हैं? क्योंकि ये भले ही पॉजिटिव चार्ज है बेटा, लेकिन ये जिस इन्वायरमेंट में है वो इन्वायरमेंट नेगेटिवली चार्ज्ड है। तो ये क्या है कि खुद भले पॉजिटिव है लेकिन इनके चारों तरफ इतनी ज्यादा नेगेटिविटी है, ये नेगेटिव ही फील कर रहे हैं। तो उस वजह से ये भी पॉजिटिव की तरफ जाना चाह रहे हैं, जो कि आपका आउटर मेम्ब्रेन पोटेंशियल है। और इसी को इक्वलाइज करने के लिए जो है वो आपके सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप होता है। और ये जो इम्परमिएबिलिटी की बात हो गई थी जो मैं फिफ्थ समझा रही थी, फिफ्थ में बिल्कुल अफेक्ट करता है। ये कह रहे हैं डू नॉट अफेक्ट, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये बिल्कुल अफेक्ट करता है, क्योंकि जो आपके नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोटीन होते हैं वो ही मेम्ब्रेन को नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोवाइड करा देते हैं और उस वजह से आपका एक्शन पोटेंशियल कैरी होता है। फिफ्थ क्या है कि जो सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप है एक्सोनल मेम्ब्रेन के लिए एसेंशियल है, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल के लिए ठीक है, लेकिन ये इलेक्ट्रोजेनिक नहीं है। नहीं, ये भी स्टेटमेंट गलत है। तो आपने देखा कि आपका जो कौन कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही था, बी, सी एंड डी, और बाकी ए और ई एंड एफ जो है हमारा स्टेटमेंट गलत है। तो कितना बेसिक सा यहाँ पे कंसेप्ट था, क्या हमने बाकी में यहाँ कोई भारी भरकम कंसेप्ट का इस्तेमाल करा? बिल्कुल भी नहीं। और ये लेटेस्ट ही क्वेश्चन है, फोर मार्क्स का क्वेश्चन है। आपको सिंपली अगर एक्शन पोटेंशियल न्यूरॉन सेल्स का एकदम एग्जैक्ट पता है तो आप उसको उसी टाइम सॉल्व कर लेते। और अगर आपको दो से तीन स्टेटमेंट ही सही पता है, ये स्टेटमेंट थे और बी जो हमने निकाला है, बी सी एंड डी, यही हमारा सही है। और ये मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट भी लिख दिया है कि क्यों जो है करेक्ट थे। तो देखो, कहने का मतलब ये है, अगर आपने में से जितने लोग ने या सबने ही इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है, बहुत अच्छी बात है। और अगर सॉल्व नहीं कर पाए हैं तो भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये जो सॉल्व करने का तरीका है ये प्रैक्टिस के थ्रू ही आता है। हम करते क्या है कि हम बार बार किसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हमें प्रैक्टिस हो जाती है किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं, हमें कैसे सॉल्व करना है। First thing. Second thing is that आप किसी भी यूनिट का जब क्वेश्चन सॉल्व करें तो आपको सब पता होना चाहिए कि वो जो ऑप्शन है वो सही है तो क्यों है और गलत है तो क्यों है। जब आपको ये दोनों चीज़ें पता चलेंगी कि अगर वो ऑप्शन सही था तो वो उसका एक्सप्लेनेशन ये था, अगर वो रॉन्ग है तो उसका सही एक्सप्लेनेशन ये। बस उस एक पॉइंट पे जिस दिन आप पे ये सारी चीज़ें आ गई, आपकी प्रिपरेशन एकदम अप टू द मार्क है। तो आपको क्वेश्चन इसी तरीके से सॉल्व करने हैं। अगर कर लिया है अच्छी बात है, नहीं भी किया है तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। दोबारा एक्शन पोटेंशियल का लेक्चर देख लो, के बाद भी अगर समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में डायरेक्टली कमेंट करके बता सकते हैं। वो सारी चीज़ें प्रैक्टिस के थ्रू ही आती हैं, तो हम यहाँ धीरे धीरे करके सारी चीज़ें प्रैक्टिस कर लेंगे। And honestly guys, at the last day of animal physiology lecture, आप जो जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ सारे टॉपिक आपकी फिंगर टिप पे होंगे, मैं इतने अच्छे से आपको रिवाइज करा दूंगी। परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, लेकिन पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, रिकॉल करते रहो। मैं आपकी तरफ से बस यही चीज़ कहना चाह, मैं अपनी तरफ से आपसे ये चीज़ लेना चाहती हूँ कि आप जो जो मैं पढ़ा रही हूँ बस उसको अच्छे से पढ़ो, रिवाइज करो एंड रिकॉल करो। बाकी आप सब मेरे पे छोड़ दो, मैं सारी चीज़ें आपको सॉल्व करना सिखा दूंगी। तो जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा हमारा ईसीजी प्रिंसिपल पे। तो वो लेक्चर आपको देखना ही, उसको हल्के में मत लेना कि अरे ईसीजी प्रिंसिपल है क्या पढ़ना, नहीं, क्योंकि जब तक आपको ईसीजी मशीन का प्रिंसिपल नहीं पता होगा कि वो कैसे वर्क करेगा, आप ईसीजी का इंटरप्रिटेशन कर ही नहीं पाओगे। तो वो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, एक स्मॉल लेक्चर होगा, हम वो अपनी जो नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोस हैं उसमें इंक्लूड करेंगे। और आज के लिए इतना ही था। तो आप आराम से पढ़िए, रिवाइज करिए। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और फीडबैक ज़रूर दें, क्योंकि आपका जो फीडबैक है वो मेरे लिए बहुत इसेंशियल है, अभी ज़रूरत है। आप फीडबैक दे के ज़रूर मुझे एक बार बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for listening.